Good morning to all of you. चलिए क्लास को स्टार्ट किया जाए। उसके पहले आप लोग को वेरी विशेष हैप्पी मकर संक्रांति, मकर संक्रांति की हार्दिक शुभकामनाएँ आप सभी को। गुड़ तिल खाते रहिए, मिठास लाते रहिए, ठीक है। और सबसे ज़रूरी बात यह कि अभी हम आपको शाम तक एक वीडियो दे देंगे, ठीक है, जिसमें क्या क्या चीज़ें कैसे कॉपी लिखनी है, किन किन चीज़ों पर ज़्यादा फोकस करना है आपको, ठीक है, और कौन कौन सी चीज़ें ध्यान में रखनी है, क्या गलती आप पिछली बार किए थे। आप लोग की जो कॉपी लिख, आप लोग जो कॉपी डिप्लोमा में लिखते हैं, हमने कॉपी चेक किया है और हम देखते हैं कि जो डिप्लोमा वाले लिखते हैं उसमें कॉपी में क्या गड़बड़ी रहती है वो हम आपको बताएंगे, ठीक है, क्योंकि कई कॉपियां हमने चेक की हैं तो उसमें देखा है कि क्या क्या समस्याएं आप लोग मतलब जल्दीबाजी में क्या गड़बड़ी करते हैं, है ना। तो उन सभी कमियों को हम एक बार आपको बताएंगे, दूर करेंगे, ठीक है। <clears throat> तो चलिए पहले आज ये क्लास कर लेते हैं, ज़्यादा देर नहीं क्लास लेंगे, डेढ़ घंटा, डेढ़ से दो घंटे तक लेंगे, ठीक है। पचास साठ स्लाइड है, यानी पूरा चैप्टर तीन तक कंप्लीट हो जाएगा। फिर इसके आगे जो एग्जाम से पहले जो टाइम रहेगा, शाम को छः या सात बजे से जो भी क्लास लगेगी डब्ल्यू डब्ल्यू ई की, ठीक है, जब आप एस एम एफ ई के दे के आएंगे उसके बाद ही ये टाइम टेबल में, तो तब ये क्लास आपकी स्टार्ट आगे होगी, ठीक है। बाकी अभी यहाँ पर देखते हैं, ठीक है। <clears throat> चलिए तो यहाँ पर आइए, स्टार्ट हो गया है अब। आ, सभी लोग एक बार क्लास को शेयर कर दीजिए, ठीक है, फटाफट शेयर कर दीजिए। और उसके बाद फिर यहाँ पर जो है, हाँ चलिए, तो पहले हम लोग यहाँ पर आगे देखते हैं अब, ठीक है। ये आपका डब्ल्यू डब्ल्यू ई का पूरा पार्ट है, ठीक है। डब्ल्यू डब्ल्यू ई में अभी स्टार्ट हो रही है पहली क्लास, ठीक। आरबीटी की क्लास हो चुकी है, ध्यान रखिएगा, आरबीटी की क्लास हो चुकी है। अब ये डब्ल्यू डब्ल्यू ई की क्लास चलने जा रही है, ठीक है। आई बात समझ में? आरबीटी का पूरा चार पार्ट है, part first, part second, part third और पार्ट फोर। इन चारों पार्ट में ही पूरी आरबीटी कंप्लीट हो जाती है। तो वीडियो अपलोड हो गया है और क्लास भी आपकी प्रॉपर है। इनकी पीडीएफ भी आपको B K Education एप्लीकेशन से मिल जाएगा। इसकी भी पीडीएफ आपको B K Education एप्लीकेशन से मिलेगा। इसका ओनली जो है, ओनली जो है क्या है, MIQ वाला क्वेश्चन आपको मिल गया होगा, ठीक है। इसका डब्ल्यू डब्ल्यू ई का। तो क्लास को एक बार शेयर कर दीजिए फटाफट, जो लोग नहीं हैं डेढ़ घंटे क्लास कर लें, फिर उसके बाद अपना दूसरी मीटिंग आप लोग पढ़ाई करिएगा आरबीटी का, ठीक है। तो दूसरी मीटिंग से अभी दोपहर से आप लोग आरबीटी की पढ़ाई करिएगा, अभी ये डेढ़ घंटा इसको पढ़ लीजिए, ठीक है, क्लास हो जाएगा, ठीक रहेगा। चलिए तो यहाँ पर आगे बढ़ाते हैं W W E water and waste water engineering. देखिए आपका जो वाटर वाला पार्ट है, वाटर सप्लाई वाला, ठीक है, इससे क्वेश्चन काफी बनता है और वेस्ट वाटर से भी, यानी लगभग दोनों मिलाकर क्वेश्चन बनेगा। इसमें question with most important question with answer है। तो क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं, क्वेश्चन से लेकर आए हैं। और देखिए ये जो क्वेश्चन चल रहा है ना, ये चैप्टर वाइज ही रहता है। जैसे पहले पहला चैप्टर, दूसरा चैप्टर, तीसरा चैप्टर, इस तरीके से क्वेश्चन वो आता जाएगा, आता जाएगा, ठीक है। इसमें हम चैप्टर आपको अलग नहीं किए हैं, बट वो चैप्टर वाइज ही क्वेश्चन आएगा। चलिए तो यहां पर स्टार्ट करते हैं, अब आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, जल स्रोतों का वर्गीकरण करें तथा सतही जल स्रोत की व्याख्या करें। देखिए जल स्रोतों का जो वर्गीकरण है, यानी classify the sources of water and explain the sources of water, ठीक है। तो इससे जो क्वेश्चन आता है ना, कभी-कभी क्वेश्चन अलग करके भी आ जाता है। जैसे सिर्फ इतना पूछ सकता है आपसे, जैसे इसमें क्या है, जल स्रोतों का वर्गीकरण है और इसमें सतही स्रोत की व्याख्या करना है, तो कभी-कभी सतही स्रोत की सिर्फ व्याख्या करने के लिए एग्जाम में आ जाता है, ठीक है। तो इस ध्यान रखिएगा कि स्रोतों का जो वर्गीकरण है, इसमें दो वर्गीकरण है। जल स्रोतों के वर्गीकरण में दो वर्गीकरण है, और जो इसमें पहला वाला वर्गीकरण है वो है क्या, पृष्ठ या सतही जल स्रोत, सरफेस वाटर सोर्स जिसको हम लोग बोलते हैं। दूसरा है भौम या भूमिगत जल स्रोत, यानी ग्राउंड वाटर सोर्सेस इसको हम बोलते हैं। अब देखिए इससे आप स्पष्ट समझ रहे होंगे, नाम से ही क्लियर है कि सरफेस वाटर सोर्स यानी सतही जल स्रोत, ये ऐसे जल स्रोत होते हैं जो कि क्या होते हैं, सरफेस पर होते हैं, भूमि के सरफेस पर ये बहते हुए रहते हैं। भौम या भूमिगत क्या होते हैं, ये ऐसे होते हैं जो कि क्या होते हैं, हमारे ग्राउंड के नीचे होते हैं, अंडरग्राउंड होते हैं, ठीक है। इनको हम क्या करते हैं, जो है लिफ्टिंग करके बाहर निकालते हैं, तब इसका उपयोग कर सकते हैं। सरफेस वाटर सोर्स में ऐसा नहीं है, इसमें हम लिफ्टिंग नहीं करते हैं, ये ज्यादातर ग्रेविटेशनल फोर्स द्वारा क्या होता है, फ्लो होता रहता है, या फिर हम पंपिंग के द्वारा भी कहीं पर ऊपर वगैरह ले जा सकते हैं, ठीक है। एसएससी जेई वाली का सीरीज का क्या हुआ, एसएससी जेई का सीरीज कौन सा आ रहा था, ये कौन बता दिया आपको एसएससी जेई का सीरीज आ रहा था। अब देखिए इसमें क्या है कि पृथ्वी पर कुल जल अनुपात क्या है आपका, जो फोर चौदह सौ पचपन गुणे टेन पावर सिक्स किलोमीटर पर स्क्वायर लगाया गया है, इतना जल का अनुपात है पृथ्वी पर। जिसमें समुद्र का कुल भाग अगर देखें तो 94 परसेंट है। भौम जल, भौम जल मतलब जो हमारा अंडरग्राउंड वाटर है, अंडरग्राउंड जो हमारा वाटर है वो फोर परसेंट है, ठीक है। हिमनद जो हमारा ग्लेशियर है, ग्लेशियर है इसका 1.65 परसेंट है इसमें वाटर का।
ठीक है, नदियाँ झील में बात करें तो 0.35 परसेंट है, जिसमें हमारा टोटल 100 परसेंट वाटर है, यानी कि 94 परसेंट पानी हमारा क्या है, पूरा समुद्र का है, बाकी अंडरग्राउंड का 4 परसेंट है। ठीक है, तो यहाँ पर अब नेक्स्ट देखते हैं जो हमारा ये सतही जल स्रोत था, ध्यान समझिएगा, यहीं से आपको डिटेल्स में यहीं पर लिख देना है। ठीक है, बस ये हम पॉइंट पॉइंट आपको बता दे रहे हैं, आप डिटेल्स में आपको यहीं से लिख दीजिएगा। भैया क्लास को शेयर कर दीजिए एक बार, फटाफट क्लास को शेयर कर दीजिए। देखिए इसमें क्या है, सतही जल स्रोत अगर हम बात करें, सतही जल स्रोत में भूमि के ऊपर दिखाई देने वाले पानी के स्रोत सतही जल स्रोत कहलाते हैं। जो भी वाटर सोर्स आपको पानी के ऊपर, ग्राउंड के ऊपर, भूमि के ऊपर अगर दिखाई देते हैं, ठीक है, जैसे जलधाराएँ, जो जलधाराएँ बहती है नदियों की, देखिए जो हमारी मेन नदी की नदी तो हमारी ऐसे मेन होती है, मेन नदी ऐसे बहती रहती है, इसमें से ना अलग अलग होके कुछ धाराएँ निकलती हैं, पतली पतली ऐसे अलग अलग, ठीक है, अलग अलग दिशाओं में चली जाती हैं, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्ट्रीम्स बोलते हैं, जलधाराएँ बोलते हैं। ठीक है, तो रिवर से ही अलग निकलती हैं, तो रिवर तो एक तो हो ही जाएगा, ये भी रिवर भी क्या है, एक रिवर भी एक हमारा जो है सतही जल स्रोत है। ठीक है, तो जो भी नदियाँ ग्राउंड पर बहती रहती हैं, जलधाराएँ, जलधाराएँ जो इनसे निकलकर बहती हैं उसको हम लोग स्ट्रीम्स यानी जलधाराएँ बोलते हैं। लेक्स यानी झील, लेक्स या झील, देखिए लेक्स में भी आर्टिफिशियल भी है, नेचुरल भी है। लेक्स क्या होता है, जैसे जो हमारी नदियों का पानी क्या होता है, कहीं घाटियों में जाके इकट्ठा हो जाता है, ठीक है, ढेर सारा घाटियों में ज्यादातर झील रहता है, तो काफी समय तक उसमें हमेशा बना रहेगा पानी और लगा ही रहता है, ठीक है, तो वो क्या होता है, हमारा झील होता है। ठीक है, इसको हम नेचुरल भी रहता है और आर्टिफिशियल भी बना लेते हैं जरूरत के हिसाब से। उसके बाद है यहाँ पर हमारा जलाशय यानी कि रिजर्वायर। अगर हम जलाशय की बात करते हैं तो ये हम लोग डैम बनाकर क्या करते हैं, पानी को इकट्ठा करते हैं, और इस डैम के द्वारा ही क्या करते हैं, पानी जो इकट्ठा हुआ है इसी को हम लोग एक सिंचाई के रूप में प्रयोग करेंगे, ठीक है, जो पानी है रिजर्वायर में, और इसी का टरबाइन के लिए यूज करते हैं। तो एक तरह से पानी हमें यहाँ मिल जाता है, तो ये भी सतही जल स्रोत है। स्टोर्ड रेन वाटर, देखे होंगे आप लोग, जब वर्षा होता है तो लोग मकान पर क्या करते हैं, जो पानी गिरता रहता है उसको एक जगह स्टोर कर लेते हैं और उसको जो है जैसे गाड़ी धुलने में या फिर बागवानी वगैरह है उनको सिंचाई करने में उपयोग करते हैं, या फिल्टर करके इसका पीने के लिए भी उपयोग कर सकते हैं, या फिर अदर पर्पज के लिए नहाने के लिए यूज कर सकते हैं। तो ये क्या है, स्टोर्ड रेन वाटर है, ठीक है, ये भी सतही जल स्रोत में आता है। ठीक है, कैनाल, नहरें, नहरें भी क्या है, नदियों से निकलती है, देखे होंगे बड़ी बड़ी धाराओं से नहरें निकलती हैं, तो नहरें भी क्या है, इससे लोग सिंचाई करते हैं, तो ये भी सतही जल स्रोत है, यहाँ से अगर हम जल लेते हैं। सी वाटर, समुद्री पानी, समुद्री पानी को भी क्या किया जाता है, फिल्टर करके यूज कर लिया जाता है, तो सी वाटर यानी समुद्री पानी भी हमारा सतही जल स्रोत है। तो जितने ये आपको बताए हैं ना, ये सभी सतही जल स्रोत हैं। और सतही जल स्रोत होते क्या है, भूमि के ऊपर जो दिखाई देने वाले पानी के स्रोत हैं उनको हम सतही जल स्रोत कहते हैं। ठीक है, आगे बात करेंगे यहां पर नहीं, एमसीक्यू जो चल रहा था वो अभी चलेगा, इन लोग का क्लास खत्म हो जाए फिर आपकी क्लास एमसीक्यू की जहां तक है पच्चीस पच्चीस तारीख से स्टार्ट कर देंगे, ठीक है, इनकी क्लास खत्म हो जाए बस। चलिए नेक्स्ट हम देखेंगे भौम जल स्रोत। भौम जल स्रोत मतलब अंडरग्राउंड या अंडरग्राउंड वाटर सोर्स कह सकते हैं इसको हम लोग, अंडरग्राउंड वाटर सोर्स कहेंगे, ठीक है, अंडरग्राउंड वाटर सोर्सेस कहेंगे, और या फिर इसको हम लोग जो है क्या कहते हैं, सब सरफेस भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सब सरफेस वाटर सोर्सेस भी बोलते हैं, ठीक है, सब सरफेस वाटर सोर्सेस भी इसको बोलते हैं, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, भौम जल स्रोत है, ये ग्राउंड के नीचे रहता है, भूमि के नीचे रहता है। तो मृदाओं के अवशोषण से जो पानी भूमि के अंदर रिस जाता है भौम जल कहलाता है। क्या कहलाता है? भौम जल कहलाता है। इस पानी को प्राकृतिक कारकों से अथवा कृत्रिम साधनों से पुनः ऊपर खींच लिया जाता है, ठीक है। तो अगर हम लोग यहां पर देखें जो भी हमारी सॉइल है, ठीक है, अवशोषण से जो पानी भूमि के अंदर रिसता है, ठीक है, अवशोषण मतलब जो है हमारा एब्जॉर्प्शन है, यानी पानी जो नीचे जाता है सॉइल से और वह भौम जल में जाके मिल जाएगा, यानी कि नीचे पानी चला जाएगा, उसको हम लोग भौम जल कहेंगे, या भूमि के नीचे जो जल होता है उसको भौम जल कह सकते हैं, ठीक है। अब ये नेचुरल कारक कारक भी हो सकता है, नेचुरल में यानी अपने आप जो है वो झरनों के थ्रू पानी बाहर निकला है, या फिर कृत्रिम जो है वो हम लोग मशीन वगैरह लगाते हैं ना, समरसीबल वगैरह, उससे पानी बाहर निकाल सकते हैं। तो ये सब क्या है हमारे, ये सब जो है एक साधन है जिसकी वजह से हम लोग पानी ऊपर खींच लाते हैं। अब ये जो भौम जल स्रोत है, अंडरग्राउंड वाटर सोर्स या सब सरफेस वाटर सोर्स है, इसमें हमारा सबसे पहले है झरने, स्प्रिंग्स जिसको बोलते हैं, झरने। झरने का जो पानी है ना वो आपका अंडरग्राउंड से ही निकल कर आता है। देखे होंगे चट्टानों से झरने निकलते हैं, तो अंडरग्राउंड वाटर ही वो रहता है। कुएं हो गए, वेल्स, तो कुएं भी हमारे क्या हैं, ये हमारे अंडरग्राउंड है। कुएं में भी बहुत सारे कुएं हैं, जैसे हमारा एक सैलो वेल्स है, खुला कुआं होता है, गहरा है, डीप वेल्स है, ठीक है, या ट्यूबवेल इसको हम बोलते हैं, काफी गहराई पर होता है। और आर्टिशियन यानी बहते हुए कुएं हैं, सुर्त कुएं जिसको हम लोग बोलते हैं, ये पानी इसमें हमेशा बहता रहता है, ठीक है, एकदम ओपनेबल होता है ये पानी का, इसमें जो लेवल है वो काफी ऊपर होता है वाटर टेबल, तो जिससे पानी अपने आप निकलने लगता है, ठीक है। तीसरा है यहाँ पर इनफिल्ट्रेशन गैलरीज, रिसन या अंतःस्यंदन गैलरी, ठीक है। तो इनफिल्ट्रेशन गैलरी क्या होती है, नदियों के किनारे पर बनाई गई होती है, जो कि पानी जो हमारा रिस कर इसमें आता है गैलरी में, ठीक है। रिसन या अंतःस्यंदन पाइप, ठीक है, तो ये भी हम लोग देखेंगे, पाइप लगा देते हैं उसकी जगह जहां गैलरी रहती है। इनफिल्ट्रेशन वेल्स, रिसन या अंतःस्यंदन कुएं भी होते हैं, तो कुआं वहां पर रहता है, कुएं में पानी जाता है। त्रिज्या संग्रही कुएं यानी रेडियल कलेक्शन वेल्स, तो हम सबको थोड़ा थोड़ा देखेंगे अभी इसमें, ठीक है। ज्यादातर हम लोग डीप वाले को ज्यादा समझेंगे, जैसे कुएं का जो वेल्स का है ना क्वेश्चन, वो अलग आ जाता है कभी कभी, इनफिल्ट्रेशन गैलरीज का क्वेश्चन अलग आ जाता है, तो इस पर भी हम लोग थोड़ा थोड़ा चर्चा करते हैं।
ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर दो की अगर बात कर, अभी उसी में ना क्वेश्चन बन जाएगा, जो हमने पीछे पार्ट पढ़ाए हैं उसी में क्वेश्चन बनेगा तो आएगा सब आगे धीरे धीरे, ठीक है, क्वेश्चन के रूप में रख दिए हैं। क्वेश्चन नंबर दो है यहां पर, भूमि से पानी बाहर निकालने के लिए जलधारी परतें कितने प्रकार की होती हैं? ठीक है, भूमि से पानी बाहर निकालने के लिए जलधारी परतें कितने प्रकार की होती है, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। ठीक है, जलधारी परतें जो बात हो रही है यहां पर, इसको हम लोग बोलते हैं एक्वीफर। क्या बोलते हैं? एक्वीफर। यानी एक्वीफर कितने प्रकार की होती है इसको बताना है। How many type of aquifer are there to extract water from the land. ठीक है, अब देखिए ये मेन जो हमारा ये जलधारी परतें हैं ना, ये मेन हमारे दो तरह के हैं। एक तो हमारा प्रवेश होता है जिसको हम लोग एक्वीफर बोलते हैं, दूसरा अप्रवेश होता है जिसको हम लोग एक्वाक्लूड बोलते हैं। ठीक है, ये कोई अलग से मट्टी वो नहीं है, मतलब कोई ये वस्तु नहीं है। ये ये जो जमीन होती है, जो ग्राउंड होता है, उसके नीचे एक लेयर होता है। ठीक है, क्या होता है? लेयर होता है। ये लेयर मिट्टी की लेयर, चट्टानों की लेयर, इस तरीके से एक बालू की लेयर जो है सॉइल ग्राउंड के नीचे लगी रहती है। उन्हीं को हम लोग ये एक्वीफर बोलते हैं, एक्वाक्लूड बोलते हैं, और ढेर सारे अलग अलग टर्म हैं। ठीक है, तो जो एक्वीफर है, एक्वीफर का मतलब है प्रवेश। प्रवेश का मतलब यहां पर यह है कि इसमें से क्या होता है, पानी निकलता है, यानी कि इसमें छिद्रयुक्त होते हैं, उसमें से पानी निकलेगा। तो अवभूमि में सामान्यतः पारगम्य तथा अपारगम्य परतें। पारगम्य परत मतलब ऐसी परत जिससे पानी पास हो जाए, जैसे बालू की परत होगी जिससे पानी पास हो जाता होगा। अपारगम्य परत जैसे चट्टान होगा या क्ले होगा, इनसे पानी पास नहीं हो सकता, तो इसलिए इसको अपारगम्य परत बोलेंगे। ठीक है, तो पारगम्य तथा अपारगम्य परतें स्तर एक दूसरी से सटी हुई मिलती हैं। कैसे मिलती हैं? एक दूसरे से सटी हुई रहती है। ठीक है, बालू, ग्रेवल, सिल्ट आदि की परतें पारगम्य या प्रवेश परतें कहलाती हैं। तो आपका ये जो एक्वीफर है ना, ये बालू की परतें होंगी। ठीक है, और जो पारगम्य परत और अपारगम्य परत है एक दूसरे से सटी हुई मिलेंगी, इससे पानी निकल सकता है। तो ये एक्वीफर जो होता है ना, एक्वीफर से हम पानी निकाल सकते हैं, क्योंकि एक्वीफर में जो है पानी भरा रहता है। जैसे बालू हुआ, बालू का लेयर है, उसमें पूरा पानी भरा रहेगा, तो उसमें से हम पानी निकाल सकते हैं, यानी एक्वीफर है वो। ठीक है, प्रवेश परत है। ठीक है, तो अगर हम बात करें यहां पर पारगम्य परत और अपारगम्य परत हमेशा उसमें सटा रहेगा। अब जब पानी निकालेंगे ना, तो अपारगम्य परत को छेद कर पारगम्य वाले में जाएंगे। पारगम्य मतलब जो हमारे क्या है, परमेबल है, ठीक है, उसमें अंदर जाएंगे और उसमें से पानी निकालेंगे, तो वो क्या कहलाता है, एक्वीफर कहलाता है, यानी कि प्रवेश कहलाता है। ठीक है, एक्वाक्लूड, एक्वाक्लूड की अगर हम बात करते हैं, अप्रवेश, एक्वाक्लूड क्या है यहां पर जरा समझिएगा। ठोस चट्टाने, मृत्तिका यानी कि क्ले आदि अपारगम्य या अप्रवेश परतें कही जाती हैं। अगर कोई चट्टानों का परत होगा या फिर कोई क्ले का परत होगा, मिट्टी जो होती है मृत्तिका, ठीक है, तो वो क्या होगा, उसमें पानी फिर भरा नहीं होगा, क्योंकि वो पार्टिकल जो है उनके चिपके रहते हैं, काफी पास पास रहते हैं। इनमें इनसे पानी नहीं निकाला जा सकता है, निकल सकता है और इनके ऊपर ही रुक जाता है, तो पानी इनसे हम नहीं निकाल सकते, ठीक है। नोट यहां पर बात करेंगे, पारगम परतों को जलधारी स्तर कहते हैं, जलभृंत भी कहा जाता है पारगम परतों को, या एक्वीफर इसको बोलते हैं। अपारगम परतों को हम लोग जलरोधी स्तर या अजलभृत, ठीक है, जिसको हम लोग एक्वाक्लूड कहते हैं। तो कहीं पर भी एक्वाफर और एक्वाक्लूड आए एग्जाम में आता है कि जलधारी परतें कितने प्रकार की होती हैं, उसको बताना होता है। तो एक एक्वीफर होता है, एक एक्वाक्लूड होता है। एक्वीफर में भी टाइप होते हैं, तीन टाइप को हम आगे देखेंगे, ठीक है। एक्वीफर क्या है आपका, बालू, ग्रेवल, सिल्ट, इन सब की परतें होती हैं, ठीक है, जिसमें से हम पानी निकाल सकते हैं, ठीक है। और ये परतें क्या है, पारगम्य में प्रवेश परतें होती हैं। आई बात समझ में। एक्वाक्लूड क्या है, जिसमें ठोस चट्टानों की परतें होती हैं, क्ले का होता है, चट्टानों का होता है, ये अपारगम अप्रवेश परतें होती हैं, इनसे हम पानी नहीं निकाल सकते हैं, ठीक है। आई बात समझ में, बस यही चीज लिखना है आपको, क्लियर। अब आगे देखेंगे यहां पर नेक्स्ट, इसी उसी का पार्ट है ये, जैसे अभी वो लिखिए एक्वीफर एक्वाक्लूड। अब एक्वीफर के भी टाइप है, एक्वीफर के भी टाइप है, जैसे स्थिति के अनुसार एक्वीफर, स्थिति के अनुसार एक्वीफर। तो अगर स्थिति के अनुसार देखेंगे तो इसमें तीन है, एक है परिरुद्ध जलभृंत है, कंफाइंड एक्वीफर है, दूसरा है अनकन्फाइंड एक्वीफर है जिसको हम लोग अपरिरुद्ध मुक्त जलभृंत बोलते हैं, और तीसरा है परचेज्ड एक्वीफर यानी कि दु, दु स्थित या प्रचंड जलभृत बोलते हैं। अब जरा समझिए कि कंफाइंड एक्वीफर क्या है। कंफाइंड एक्वीफर क्या है, देखिए वैसे तो तीनों एक्वीफर में पानी रहेगा, तीनों एक्वीफर में पानी रहेगा, लेकिन जो कंफाइंड एक्वीफर होता है इसमें ज्यादा पानी रहता है और इसमें पानी जल्दी सूखता भी नहीं है, ठीक है। ये जो परतें होती हैं दो अप्रवेश परतों के बीच में, दो अप्रवेश स्तरों के मध्य में ये फंसी रहती हैं। तो जब कोई परत, जब कोई प्रवेश स्तर या कोई परत दो अप्रवेश स्तरों के बीच फंसी होती है या फंस जाती है और नीचे की झुकी होती है, तो इसे हम कंफाइंड एक्वीफर कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर यहां पर जरा समझिएगा कि ऐसे दिखा रहे चित्र, ऐसे एक लेयर है, ठीक है। अब इसके नीचे ये लेयर देख रहे हैं, तो ये वाला जो लेयर है ना, ये वाला और ये वाला लेयर, ये ऊपर नीचे कौन सी लेयर हो गई, ये अप्रवेश परत हो गई, जिससे मान लीजिए ये अप्रवेश परत किसकी हो गई, क्ले या फिर चट्टान की हो सकती है, ठीक है।
अप्रवेश परत। तो इनसे तो पानी नहीं निकल सकता, लेकिन हो सकता है इसके बीच में ये वाली जो परत है ये क्या हो, ये सैंड की हो और इनसे पानी निकल सकता है। तो ऐसे सिचुएशन में, ऐसे सिचुएशन में जो है क्या होगा, इनसे पानी जो है निकल जाएगा ना। आप कहेंगे सर पानी कैसे निकालेंगे, तो भैया ऊपर से देखते होंगे जब आप बोरिंग करते हैं तो ये छेद करके तब अंदर जाते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है किसी किसी के बोरिंग करने के बाद पानी नहीं निकलता। क्यों नहीं निकलता? क्योंकि वो यहीं तक रह जाता है। अगर और ज्यादा नीचे करें तो इस लेयर में चला जाएगा, तो उससे पानी निकल जाएगा। तो यही चीज कहा जा रहा है कि जो कंफाइंड एक्वीफर होता है, कंफाइंड एक्वीफर क्या है कि इसमें जो हमारा है वो दो अप्रवेश परतों के बीच में कोई एक हमारी प्रवेश परत होती है जिसको नीचे की झुकी होती है, इसी को हम लोग कंफाइंड एक्वीफर कहते हैं। क्या कहते हैं? कंफाइंड एक्वीफर कहते हैं। अब इसमें हम बात करें, अभी हम सबका एक चित्र बता, बता देंगे, दिखाए भी है, वो ऐसा चित्र आप लोग एग्जाम में बना देना, ठीक है। अनकन्फाइंड एक्वीफर क्या है जरा देखिएगा। अनकन्फाइंड एक्वीफर क्या होता है कि ये ऐसी परतें होती है, ध्यान रखिएगा, ये ऐसी जलधारी परतें हैं जिसमें भौमजल तल ऋतु परिवर्तन के अनुसार ऊपर उठने अथवा नीचे जाने के लिए मुक्त होता है। यानी कि जैसे बरसात ज्यादा होगी, बरसात का पानी बढ़ेगा, जब बरसात का पानी बढ़ता है ना तो ये जो परतें हैं, इन परतों में जो पानी होता है वो हमेशा परिवर्तित होता रहता है, ऊपर आ जाएगा, सूखा पड़ेगा तो नीचे चला जाएगा। यानी कि ऋतु परिवर्तन के अनुसार इसमें ऊपर उठने और नीचे जाने के लिए मुक्त होता है, ठीक है। अब ऐसी परतें जो होती है ना, उनको हम लोग अनकन्फाइंड एक्वीफर बोलते हैं। तो जो हम ग्राउंड देख रहे हैं ना, जमीन, जमीन से ठीक नीचे जस्ट जो परतें आपको मिलेंगे शुरुआत में, वो सभी अनकन्फाइंड एक्वीफर होती हैं, ठीक है। इनसे हम पानी लगातार नहीं निकाल सकते, अगर हम इसमें पानी लगातार निकालेंगे तो पानी खत्म हो जाता है, ठीक है। और कंफाइंड एक्वीफर से हम लगातार पानी निकाल सकते हैं। परचेज एक्वीफर क्या होता है, ये एक प्याली नुमा, एक कहीं पर जैसे कोई हमारा चट्टान है या कुछ है, उसी पर पानी इकट्ठा हो जाता है, उसी को वहां से पानी अगर हम निकाल रहे हैं तो उसको परचेज एक्वीफर बोलते हैं, ठीक है। या, या लेंस या प्याली कप की भांति परिवृत्त जलभृत कंफाइंड एक्वीफर होती है, जो मुख्य जलभृत से अलग अलग अप्रवेश मृदा के अवसादन से बन जाती है। कभी-कभी होता है ऐसा कि जो हमारी अप्रवेश परत की परतें हैं वो एक जगह पर इकट्ठी हो जाती हैं, अब उसी के ऊपर पानी इकट्ठा हो जाता है, तो वहां से हम लोग क्या करते हैं, पानी निकालते हैं, ठीक है। तो ये कप की भांति, प्याली की भांति वहां पर ऐसे बना रहता है और उसी में पानी इकट्ठा रहता है। तो क्या है हमारा परचेज एक्वीफर है। अब जरा पर देखिए चित्र से थोड़ा समझ लेते हैं, इसमें चित्र से आइए समझ लेते हैं। देखिए ये जो आप चित्र देख रहे हैं, ये हमारा चित्र है ना, ये देख रहे हैं यहाँ पर, ये चित्र है पूरा ग्राउंड का। देखिए जो ग्राउंड लेवल है वो ग्राउंड लेवल है वो यहाँ से यहाँ तक है, ध्यान समझिएगा जरा। जो ग्राउंड लेवल है वो यहाँ से यहाँ तक देख रहे हैं, ये जो हम रेड लाइन ड्रा कर रहे हैं ये क्या है, हमारा एक ग्राउंड लेवल है, ठीक है। ये अंडुलेशन है, इसमें काफी ज्यादा उतार चढ़ाव है, इस प्रकार से ग्राउंड है, this is GL ground level. अब क्या है कि ये पूरी जो है ना इस तरीके से पूरा सॉइल ही है। अब ये सॉइल में भी ना देखिए मैं बताया हूं कि सॉइल में तीन टाइप के सॉइल होती है, एक तो हमारी सिल्ट हो जाती है, एक हमारी क्ले हो जाती है, एक हमारी सैंड हो जाती है। क्ले से हम लोग ज्यादा पानी पास नहीं करा सकते, लगन्य है, बाकी सैंड से पास करा सकते हैं, सिल्ट से पास करा सकते हैं, ठीक है। अब इसमें क्या है कि अगर हम यहां पर इसमें देखें, ध्यान समझिएगा, अगर इसमें हम देखें, ठीक है, तो यहां पर हम ये देखते हैं कि ये जो हमारा रिचार्ज है, देखिए जब बरसात होती है तो पानी इसके अंदर इन्फिल्टर होकर इसके अंदर जाता रहता है ऐसे, ठीक है, तो पानी अंदर जाएगा और यहां पर पानी मिल जाएगा इसमें, ठीक है। अब देखिए क्या होता है, जो वाटर टेबल है, वाटर टेबल वो यहां से ये लाइन ड्रा हो रही डॉटेड, ये दिख रही जा रही वाटर टेबल, ये क्या है, वाटर टेबल है, यहां तक पानी ऊपर आ सकता है। अब यहां पर अगर हम लोग जैसे मान लीजिए क्या कि जहां पर ज्यादा वाटर टेबल से नीचे ग्राउंड है हमारा, काफी नीचे है, उसमें हम ड्रिल कर दिए ऐसे। जब हम बोरिंग ऐसे करते हैं, बोरिंग करने से क्या होता है कि ये पानी अपने आप फ्लो होने लगता है, पानी अपने आप निकलने लगता है। तो इसको हम लोग आर्टिशियन वेल कहते हैं। क्या बोलते हैं, आर्टिशियन वेल। आर्टिशियन वेल कहां पर है जरा सोचिए, ये कंफाइंड एक्वीफर में है। देखिए अब ये जो आपको ये वाला पार्ट दिख रहा है ना, ये वाला क्या है, कंफाइंड यूनिट है। क्या है ये, ये सॉरी ये गलत लिखा हुआ है इसमें, ये मैं बताने वाला था आपको, ये अनकन्फाइंड है। ये क्या है, अनकन्फाइंड यूनिट है, ध्यान रखिएगा। अनकन्फाइंड यूनिट का मतलब है कि ये क्ले या चट्टान की हो सकती है। किसकी हो सकती है, क्ले की हो सकती है या फिर चट्टान की हो सकती है। ध्यान समझिएगा, किसकी हो सकती है, क्ले या चट्टान की होगी। बाकी इसके ऊपर वाला ये जो लेयर है, ये ये वाला लेयर आपका सैंड का होगा। ये क्या है, सैंड का, ये हमारा कंफाइंड एक्वीफर है, देख रहे हैं सैंड का लेयर है। फिर इसके ऊपर हमारी क्या है, ये भी अनकन्फाइंड यूनिट है, ये भी क्या है, अनकन्फाइनिंग यूनिट है, यानी कि ये और ये, ठीक है, क्ले या किसका हो सकता है, चट्टान का हो सकता है। फिर इसके ऊपर देखिए ये कंफाइंड एक्वीफर, ये क्या, ये क्या है, ये हमारा जो है, अच्छा इसके ऊपर नहीं है, हाँ ये अनकन्फाइंड। देखिए अब ये दो अप्रवेश परतों के बीच में ये वाला लेयर है, तो इसीलिए इसको कंफाइंड एक्वीफर बोल रहे हैं। और इसमें ऐसा नहीं है, इसमें क्या है, ये पूरा यहां पर सॉइल है, पानी यहां तक इसमें भी भरा, ये अनकन्फाइंड हो गया। देखिए अब जो हमारा ये वेल ये वाला बना रहे हैं, ये वाला वेल जो बना रहे हैं, यहां पर वेल यहीं तक आया, देख रहे हैं यहीं तक। अब ये वेल अगर यहीं तक आया है, ध्यान समझिएगा, अगर ये वेल यहीं तक आया है तो इसका मतलब इसमें पानी हम ज्यादा दिन तक डिस्चार्ज नहीं कर सकते, ज्यादा दिन तक पानी निकाल नहीं सकते। तो जो नॉर्मल कुआं बनाते हैं लोग, वो कुआं हमारा अनकन्फाइंड एक्वीफर में ही होता है। बात समझ रहे हैं, किसमें होता है, अनकन्फाइंड एक्वीफर में होता है।
और जो ये आर्टिशन ना कहिए, ये डीप वेल कहिए, ये डीप वेल कहिए, और ये ओपन वेल कहिए इसको, इसको क्या कहिए, ओपन वेल कहिए। तो ये ओपन वेल है, खुला कुआँ है, यानी कि ज्यादा ये सैलो ओपन वेल कहिए, सैलो ओपन वेल कहिए, ज्यादा डीप में नहीं है, इससे पानी हम ज्यादा दिन तक नहीं निकाल सकते। लेकिन जो डीप वेल है, डीप वेल में जैसे हम लोग ट्यूबवेल लगा देते हैं, देखिए होंगे ड्रिल करके काफी नीचे एक कन्फाइंड के ऊपर में जाता है और यहां से हम लोग लगातार पानी डिस्चार्ज करते रहते हैं, ठीक है। तो ये चीजें अब आपको समझ में आ गई होंगी कि हमारा जो जमीन के नीचे लेयर होता है वो परत परत के रूप में होता है। किसमें होता है? परत परत के रूप में ऐसे लेयर होता है। और ये परतें जो है ना, कोई क्ले की होती है, कोई चट्टान की होती है, कोई सैंड की होती है, कोई सिल्ट की होती है। तो अगर क्ले या चट्टान की रहेगी तो क्या कहेंगे हम उसको? उसको हम लोग क्या कहेंगे? एक्वाक्लूड कहेंगे। क्या है ये? एक्वाक्लूड है, ठीक है। इसीलिए इसको अनकन्फाइंड यूनिट बोल रहे हैं, क्योंकि ये क्या है हमारा? एक्वाक्लूड है, ये ये एक्वाक्लूड है, ध्यान रखिएगा, क्लूड है, ये सब एक्वाक्लूड है, ठीक है। और कन्फाइंड वाले का क्या है हमारा? ये एक्वीफर है, ये क्या है? एक्वीफर है, इसीलिए इसको अनकन्फाइंड यूनिट बोल रहे हैं, ठीक है, क्योंकि लगातार उससे पानी हम निकाल नहीं सकते। क्लियर है? चलिए, तो एग्जाम में ऐसे चित्र बनाइएगा जरूर, ठीक है, चित्र बनाएंगे तो आपको नंबर ज्यादा मिलेगा। अब आइए बात करते हैं इसी में क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन। देखिए उसी का टाइप आ रहा है ना अब धीरे धीरे। अब देखिए जितना क्वेश्चन पूछा है उस टाइप से आपको हम क्वेश्चन इसमें बता रहे हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर तीन में अगर हम लोग यहां पर देखते हैं तो ये क्या है क्वेश्चन नंबर तीन, कुएँ कितने प्रकार के होते हैं, चित्र सहित व्याख्या करें। तो आपको यहां से क्या है ना कि चित्र बनाने को आता है एग्जाम में, कहां से? यहां से क्वेश्चन से चित्र बनाने के लिए एग्जाम में आएगा आपके, ठीक है। आई बात समझ में? तो how many type of wells are there, explain with pictures. Picture से जो क्या करना है आपको, इसमें एक्सप्लेन करना है, पिक्चर को बनाना है। देखिए अगर हम कहते हैं अगर चित्र नहीं कहा है ना, तब पर भी अगर आपको चित्र आ रहा है तो बना दीजिए, उससे क्या होता है कि नंबर आपको भरपूर मिलता है, काटने का कोई चांस ही नहीं है, ठीक है। तो यहां पर जो है अगर हम देखें कि वेल्स यानी कि कुएँ, वेल्स की अगर हम बात करते हैं, कुएँ की बात करते हैं, कुएँ या कूप की बात करें तो कुएँ क्या है? देखिए गाँव में ना लोग ओपन वेल को ही, मतलब सैलो वेल को ही पूरा कुआँ बोलते हैं, या डीप वेल को क्या पंप सेट बोलते हैं, ऐसा कुछ। यहां पर आपको जो पढ़ रहे हैं आप इसके अनुसार लिखिएगा, ठीक है, अपनी गाँव की भाषा में ना लिख सोचिएगा, ठीक है, इसको जो पढ़ रहे हैं इसके हिसाब से सोचिएगा। अभी हम उस पर आपको रूबरू करवा देते हैं। भाई क्लास को शेयर कर दीजिए, आप ही के लिए क्लास लगाए हैं। हमारा ये उद्देश्य था कि एक क्लास अगर हम सुबह भी डब्ल्यू डब्ल्यू ई कर लेते हैं तो उससे क्या होगा, वर्कलोड आपका कम हो जाएगा उधर, ठीक है, क्या जब आप पेपर रहेगा उस समय, तो इसलिए एक क्लास लगा दिए। अभी आप दोपहर के बाद आप क्या करिएगा, बारह बजे के बाद आप आरबीटी पढ़िएगा, शाम तक पढ़िएगा, सुबह पढ़िएगा, पेपर दूसरी मीटिंग है, ठीक है, इसीलिए लगाए हैं। चलिए तो यहां पर आगे बात करेंगे तो वेल्स क्या है, कुएँ क्या है, इसको हम लोग कुएँ या कूप भी बोलते हैं। वर्षा का जो पानी भूमि पर गिरने के बाद प्रवेश स्तरों से, प्रवेश स्तर मतलब जो हमारा परमीबल लेयर होता है, ठीक है, तो प्रवेश स्तरों में चला जाता है, उसे हम भूमि छेदन या होल करके पुनः बाहर निकल लिया जाता है, जिसे कुआं या फिर कूप कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? कुआं या फिर कूप कहते हैं। क्लियर? तो वर्षा का जो पानी भूमि पर गिरने के बाद प्रवेश स्तरों पर चला जाता है, उसे हम भूमि छेदन या होल करके पुनः बाहर निकाल लिया जाता है, ठीक है। जैसे हम पुनः बाहर निकालेंगे, अब होल को करते हैं ना, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? कुएं बोलते हैं, कूप बोलते हैं, ठीक है। तो यहां पर एक्वीफर या जलधारी परत के भेदन के आधार पर कुएं हमारे तीन प्रकार के हैं। पहला है हमारा सैलो वेल है, ठीक है, जिसको हम लोग उथले कुएं बोलते हैं। दूसरा हमारा यहां पर जो है वो डीप वेल्स है, जिसको हम लोग ट्यूबवेल बोलते हैं। और तीसरा हमारा है यहां पर जो है बहते हुए उत्सृत कुएं, जिसको हम लोग आर्टिशियन वेल या फ्लोइंग वेल बोलते हैं, ठीक है। आगे हम लोग यहां पर देखेंगे, उसके बाद यहां पर अब डिटेल्स में थोड़ा समझते हैं, क्योंकि एग्जाम में इससे क्वेश्चन बनता है, ठीक है, बना भी है, कई बार क्वेश्चन इससे बना है। उथले कुएं सैलो वेल्स क्या है? यह कुआं भूमि के ऊपरी अर्ध प्रवेश या प्रवेश परत को काटकर बनाया जाता है, ठीक है। अर्ध प्रवेश या प्रवेश परत का मतलब यह है कि जो हमारा परमेबल है या कम परमेबल होगा, उसी को हम लोग काटकर उसी में बना देते हैं। ये एक तरह से अनकन्फाइंड एक्वीफर में रहता है, बहुत ज्यादा गहराई में ये नहीं जाता है, ठीक है। इस चीज को हमेशा ध्यान में रखिएगा। और यह कम गहरा होता है, ठीक है। इसमें इसे हम खुला या खुदा कुआं या ओपन या डगवेल भी कहते हैं। क्या कहते हैं? ओपन या फिर डगवेल भी बोलते हैं, ठीक है। अब अगर हम लोग यहां पर बात करते हैं इसमें, ठीक है, तो ये उथले कुएं का व्यास दो मीटर से छह मीटर के बीच होता है, ठीक है। कैसे होता है? दो मीटर से छह मीटर के बीच होता है उथले कुएं का व्यास, डाया। जैसे ये कुआं होता है ऐसे डाया, इसका डाया ऐसे, ठीक है। तो ये जो डाया है ना, ये दो मीटर से छह मीटर के बीच होता है, ठीक है। और गहराई जो होती है ज्यादा नहीं होती, तीन मीटर से दस मीटर, यानी जो ये कुआं होता है इसकी जो गहराई है ये तीन मीटर से दस मीटर के बीच होती है, तीन से दस के बीच होती है, ठीक है। और इसमें इससे अधिक भी थोड़ा बहुत हो सकती है, ठीक है। उथले कुएं का जो निस्सरण, निस्सरण है, निस्सरण मतलब डिस्चार्ज, जो पानी निकालते हैं उसकी दर, वो एक सौ अस्सी से तीन सौ लीटर प्रति मीटर होती है, ठीक है। एक सौ अस्सी, ये मीटर नहीं, लीटर प्रति मिनट होगा यहां पर, इसको कट करके इसको मिनट कर दीजिए, ठीक है। तो एक सौ अस्सी से तीन सौ लीटर प्रति मिनट होती है, यानी एक मिनट में इतना हम पानी निकाल सकते हैं। नहीं, इससे न्यूमेरिकल नहीं आता है, ठीक है, इस सब्जेक्ट से न्यूमेरिकल नहीं आता। अब देखिए ये जो कुआं दिख रहा है आपको, ये उत्सृत कुआं है, यानी ये आर्टिशन वेल है। क्या है ये? ये आर्टिशन वेल है। देखिए ये आर्टिशन वेल है, आर्टिशियन वेल है। आर्टिशियन वेल में क्या होता है ना, ये अपने आप पानी देख रहे हैं निकलता रहता है, इस तरीके बहता रहता है, ठीक है, इसको हम आर्टिशियन वेल बोलते हैं। चलिए आइए यहां पर जरा बात करते हैं कि निर्माण के आधार पर उथले कुएं निम्न तीन प्रकार के होते हैं। इसका चित्र भी बनाइएगा आप लोग, ठीक है, हम आपको चित्र भी यहां पर अभी रफली ड्रा कर देते हैं। और जो अगर B K Education का आप नोट्स लिए होंगे ना या क्लास कोर्स ले रखे होंगे, उसमें पीडीएफ जो इसकी है उसमें आपको यहां पर मिल जाएगा। क्या मिलेगा आपको? यहां पर मिल जाएगा इसका नोट्स, ओ चित्र, ठीक है, चित्र आपको उसमें मिलेगा, ठीक है। तो यहां पर जरा समझिएगा इसको कि निर्माण के आधार पर उथले कुएं निम्न तीन प्रकार के होते हैं। पहला है गोला रहित कुआं, जिसको हम लोग अनलाइंड वेल बोलते हैं। दूसरा है गोला युक्त कुआं, जिसको हम लोग लाइंड वेल बोलते हैं। तीसरा है बेधित कुआं, जिसको हम लोग ड्रिवन वेल बोलते हैं, ठीक है। आप कहेंगे सर ये अलग अलग कुएं क्यों हो गए? देखिए ये उथले कुएं हैं, शैलो वेल्स हैं, शैलो वेल्स हैं, ठीक है। अब आप गांव में देखे होंगे कुछ ऐसे कुएं बने होते हैं जिनकी दीवारें पक्की नहीं होती, कच्ची दीवारें होती हैं, देखे होंगे आप लोग। उसको हम लोग गोला रहित कुआं यानी अनलाइंड वेल बोलते हैं, यानी कि कच्ची कुएं हैं, कच्ची दीवारें हैं उसमें, ठीक है। तो देखने में यह कम गहरा होता है, कच्चा गड्ढा होता है, सिंपल ऐसे गड्ढा खोद देते हैं, सिंपल सा बस, और ज्यादा गहराई नहीं होती है। जो बहुत कम मात्रा में पानी निकालने के लिए भूमि की ऊपरी प्रवेश स्तर में खोदा जाता है। गड्ढा की जो गहराई है वो सात मीटर से अधिक नहीं होती है, ठीक है। क्या होती है? सात मीटर से अधिक इसकी गहराई नहीं होती है, इससे पानी निकाला जाता है, ठीक है। इसको हम लोग अनलाइंड वेल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अनलाइंड वेल बोलते हैं। दूसरा है गोलायुक्त, गोलायुक्त कुआं यानी कि लाइंड वेल, ठीक है। इसे धसन कुआं, संक वेल भी कहते हैं, ठीक है। और अच्छा, इसकी खास बात ये होती है जो हमारा अनलाइंड वेल था उसी की भांति ये रहता है, लेकिन इसकी जो दीवारें हैं चारों तरफ की वो पक्की होती हैं, ठीक है, क्योंकि इसके गोले का आवश्यक गहराई तक भूमि में धसाया जाता है। नरम मृदा में बने कच्चे कुएं को ढह जाने से रोकने के लिए इसकी परिधि यानी गोला को चिनाई में बनाया जाता है। तो क्या कर देते हैं, चिनाई करके और गोला को जो है वो पक्का कर देते हैं, ठीक है। ये इसमें खास बात होती है। अभी हम सबका बताएंगे भी। बेधित कुआं जो हमारा ड्रिवन वेल है, ठीक है, ये भूमि की ऊपरी प्रवेश स्तर में धातु का उपयुक्त व्यास का पाइप धसाकर यह कुआं बनाया जाता है, ठीक है। ड्रिवन वेल ज्यादातर मैं देखा हूं गोरखपुर में, महाराजगंज में ज्यादातर लोग जो है ड्रिवन वेल बनाकर सिंचाई करते हैं, ठीक है। यानी कि पाइप डालेंगे और प्रवेश परत में ऊपरी में ही रहती है पाइप, और डालकर छोड़ देते हैं खेतों में, बाद में उसमें पंप सेट पाइप डालकर इसे पानी खींचने लगते हैं, ठीक है। बहुत गहराई तक नहीं जाता, इसको हम लोग मिनी ट्यूबवेल भी बोलते हैं। तो यह एक प्रकार का लघु नलकूप यानी मिनी ट्यूबवेल होता है, ठीक है, जिसकी गहराई 25 मीटर से अधिक नहीं होती। तो ये ज्यादातर मैं देखा हूं महाराजगंज, कुशीनगर, गोरखपुर, जहां का पानी का जो वाटर टेबल है वो काफी ऊपर होता है, वहीं पर एक क्या करेंगे, पाइप धसाकर पानी आ जाता है और उसमें अपना पंप सेट का पाइप डालकर इंजन स्टार्ट कर देते हैं और पानी जाने लगता है, ठीक है, उसको लोग ड्रिवन वेल बोलते हैं, ठीक है। तो ऊपरी प्रवेश स्तर में धातु का उपयुक्त प्यास, उपयुक्त व्यास का पाइप धंसाकर, धातु की पाइप होती है उसको धंसाएंगे और वो कुआं बन जाएगा, ठीक है। बहुत चौड़ा नहीं होता, सिर्फ पाइप नुमा होता है, ठीक है। अब ये जो आप देख रहे हैं ना, ये वाला जो कुआं दिख रहा है ना, ये हमारे कौन से कुएं हैं, ये अनलाइंड वेल है। क्या है ये? अनलाइंड वेल है, यानी कि कच्चे कुएं हैं ये, देख रहे हैं, ये पूरा गड्ढा है, कच्चा कुआं, इसमें पानी से पानी निकालेंगे। ये देखें इसकी दीवारें जो है वो पक्की हैं, ये क्या है? लाइंड वेल है। ये क्या है? ये लाइंड वेल है, ठीक है। अब कहेंगे सर हम एग्जाम में ऐसा चित्र बनाएंगे क्या? अभी हम चित्र आपको बताएंगे कैसा चित्र बनाना है। और ये देखिए, ये पाइप डालकर ऐसे छोड़ देते हैं, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? इसको हम लोग बोलते हैं जो है आपका ड्रिवन वेल, ड्रिवन वेल, ऐसे पाइप डाल के छोड़ देते हैं। ये प्लास्टिक की पाइप डालते हैं, कहीं कहीं पर लोहे की पाइपें डालते हैं, धातु की पाइपें डालते हैं, ठीक है, या जस्ते की पाइप डालते हैं। अब देखिए इसका जो चित्र है, चित्र आप कैसे बनाएंगे एग्जाम में, एग्जाम में चित्र कैसे बनाएंगे, ठीक है। तो यहां पर चित्र देखिएगा जरा, जैसे हम लोगों जो हमारा गोल गोला रहित कुआं है, ठीक है, यानी कि जो हमारा अनलाइंड वेल है, ठीक है, उसका चित्र कैसे बनाएंगे? सिंपल, बस ऐसे करेंगे और ऐसे ये गया नीचे और ये ऐसे करके ऐसे बना देंगे, रफली ऐसे बना दीजिएगा, ठीक है। ये अपना क्या दिखाई दीजिएगा, जीएल दिखा दीजिएगा, ठीक है, ये अपना जीएल दिखा दीजिएगा और इसमें जो है ना ये पानी दिखा दीजिएगा ऐसे, इसमें क्या दिखा दीजिएगा, पानी, ठीक है। ये कुआं हो गया आपका, ठीक है। ये हमारा कैसा कुआं है, ये हमारा जो है अनलाइंड वेल है, अनलाइंड वेल है। ध्यान समझिएगा, चित्र आप जरूर बनाइएगा, दिस इज कुआं, दिस इज कुआं, ठीक है। और हमारा जो पक्का कुआं है, जैसे सेम इसी तरह वो भी रहेगा, बस उसमें क्या है खास बात, उसमें ये पक्का हो जाता है। क्या पक्का होगा, मैं बता रहा हूं क्या पक्का होगा। देखिए उसमें ना ये भाग जो है, ये देखिए ऐसे रहेगा ये भाग पूरा, ठीक है, ये भाग ऐसे रहेगा, ये ऐसे जाएगा, तो ये इसका ग्राउंड लेवल हो जाता है, ठीक है। अब इसमें जो है ना ये दीवार होती है, ऐसे दीवार रहेगी, ठीक है, ऐसे ये पक्की दीवार ऐसे बना दी जाती है इसमें, देख रहे हैं ऐसे, ठीक है, ये पक्की दीवार बना दी जाती है ऐसे, ठीक है, इस प्रकार से पक्की दीवारें बना दी जाती हैं ऐसे, ठीक है, ऐसे। अब कहेंगे सर पूरा पक्का कर देंगे तो पानी कैसे आएगा? तो पानी भैया इसमें ना नीचे जब आते हैं ना तो छिद्र रहता है ऐसे जगह जगह पर, ठीक है, छिद्र रहता है, और इधर से पानी ये पूरा छिद्र रहेगा बीच में, तो ये गोला रहता है चारों तरफ ऐसे राउंडिंग नुमा रहता है, ये जो हम डाले हैं इसमें गोला रहता है और इसमें छिद्र रहेगा, पानी उसी में से आएगा, तो इसमें पानी हमारा भर जाता है ऐसे, ठीक है। तो ये पक्की दीवारें होती हैं। क्या होती हैं ये? ये हमारा जो है इसको स्टेनिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्टेनिंग, S T A I N I N G. जो पक्की दीवार होती है ना, स्टेनिंग, पक्की दीवार इसको बोलते हैं, पक्की दीवार बोलते हैं। तो ये चित्र एग्जाम में बनाइएगा आप लोग, ठीक है। दिस इज कुआं, यही सब चित्र बनाइएगा। इससे क्या होता है ना कि आपको नंबर ज्यादा मिलता है, जितना चित्र आप बनाएंगे उतना ही नंबर। ये रिसन छिद्र इसमें होता है, रिसन छिद्र, और चित्र बना के उसका नाम जरूर कर लिखिएगा, नहीं नामकरण नहीं करेंगे तो आपको नहीं मिलेगा। ये नीचे प्लगिंग होता है, इसको बोलते हैं प्लगिंग, ठीक है। ये हमारा कौन सा कुआं है, ये हमारा हो गया आपका जो है लाइंड वेल है, लाइंड वेल, ठीक है। और जो हमारा ये वाला कुआं होता है, इसमें कुछ नहीं, सिंपल सी बस एक पाइप रहती है, पाइप डाल दीजिए बस, यानी कुछ कुल इस, इस प्रकार से ये हमारा ग्राउंड होता है, दिखाई दे रहा है ना, ये जीएल, ठीक है। और इसी में हम एक क्या करते हैं, इसे पाइप डाल देते हैं, ऐसे पाइप डाल देंगे ऐसे, ठीक है। और नीचे जो पाइप डालते हैं वो छिद्र वाली पाइप रहती है, नीचे जो पाइप डालेंगे वो छिद्र वाली, छिद्र युक्त पाइप रहती है, इसमें छिद्र रहता है ऐसे, ऐसे पाइप में ही, ठीक है। अब पानी क्या होता है, जो ग्राउंड लेवल हमारा ऐसे रहता है तो ग्राउंड नहीं वाटर टेबल, ये वाटर टेबल होता है, वाटर टेबल। तो ऐसे पानी रिस कर इसमें ऐसे ऐसे जाता है, ऐसे रिस कर पानी इसमें जाएगा, ठीक है। तो ये पानी इसमें भर जाता है, फिर यहाँ पर पानी जब रिस कर जाता है तो पानी यहाँ तक पूरा ऐसे भरा मिलता है। और बाद में इसी के ऊपर यहाँ पर क्या करते हैं, पंप वगैरह डालकर, यहाँ पर पंप रहता है, यहीं पर पंप वगैरह रखकर और पंप से पानी बाहर निकाल लेते हैं, ठीक है। इस तरीके से इसको हम लोग केसिंग पाइप बोलते हैं, केसिंग पाइप बोली जाती है इसको, ठीक है। और ये हमारा ग्राउंड लेवल हो गया। और ये स्ट्रेनर पाइप होती है, ये क्या होती है, स्ट्रेनर पाइप होती है, स्ट्रेनर पाइप होती है। तो यही एग्जाम में बनाना है चित्र, ठीक है। और ये वेल पॉइंट होता है, इसको बोलते हैं वेल पॉइंट नीचे, ठीक, दिस इज वेल पॉइंट। नहीं दिख रहा है क्या, नहीं दिख रहा है क्या, थोड़ा सा ऊपर कर दे, क्योंकि यही एक गड़बड़ी है इसमें कि हम ज़्यादा इसमें कुछ इधर उधर नहीं कर पाते हैं, ठीक है। उसके पीछे रीजन ये है, ये डिजिटल बोर्ड में तो है नहीं, ये तो इसमें है। डिजिटल बोर्ड आया तो है कल परसों ही आ गया था, बट उसमें स्टैंड नहीं है पीछे, ठीक है। तो स्टैंड आपका जो है वो आज चलेगा दिल्ली से, तो कल देखिए शाम तक जहां तक है आ जाएगा। परसों वरसों हो सकता है डिजिटल बोर्ड क्लास चलने लगे, अगर कल शाम तक आ जाएगा तो परसों चलने लगेगा, ठीक है। जब आ जाएगा उसको तुरंत लगा के चालू कर देंगे। तो ये हमारा क्या है, ये ड्रिवन वेल होता है, दिस इज ड्रिवन वेल, This is driven well, ठीक है। तो एग्जाम में भैया ऐसे बना देना रफली, तभी नंबर आप पाओगे ज्यादा। थ्योरी लिखने से तो मिलता ही है, बट इससे भी होता है, ठीक है। चलिए आइए आगे देखते हैं। नेक्स्ट है डीप वेल। नेक्स्ट है डीप वेल। डीप वेल से भी तो वैसे क्वेश्चन इक्का दुक्का एक आध बार शायद बना था, पूछा था, बाकी इससे ज्यादा क्वेश्चन नहीं पूछता है, ठीक है। तो एक बार पढ़ लीजिएगा फटाफट। गहरे कुएं, डीप वेल्स एंड ट्यूबवेल्स क्या है, ठीक है। अभी तक हम लोग सैलो वेल्स देख रहे थे, सैलो वेल्स में तीन टाइप के देखे, अनलाइंड, लाइंड और ड्रिवन देखे। अब हम लोग डीप वेल्स देखेंगे एंड ट्यूबवेल्स देखेंगे। डीप वेल ट्यूबवेल एक ही होता है। जो हमारा गहरा कुआं होता है उसकी, उसी में हम लोग क्या करते हैं, उसी को हम लोग ट्यूबवेल भी बोलते हैं, ठीक है। जब कई पाइप, सॉरी, कई पारगम यानी एक्विफर तथा अपारगम एक्वाक्लूड सतहों को भेद कर पानी निकाला जाता है तो इसे हम गहरा कुआं कहते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है, कई पारगम और अपारगम परतें होती हैं ऐसे, उनको भेद कर अंदर भेदेंगे और छेद करके जब हम पानी निकालते हैं तो उसको क्या कहेंगे, उसको हम लोग कहेंगे गहरा कुआं। तो कई पारगम परतों को भी भेद देता है, कई अपारगम परतों को भी भेद कर सबसे नीचे कहां जाएगा, कन्फाइंड में जाएगा, वहां से पानी निकलता है। गहरे कुएं से अधिक मात्रा में जल प्राप्त किया जा सकता है क्योंकि ये बहुत ज्यादा भाई पानी इसमें रहता है। गहरे कुएं के अंतर्गत नलकूप का निर्माण करते हैं। गहरे कुएं के अंतर्गत नलकूप यानी कि ट्यूबवेल, तो हम ट्यूबवेल का निर्माण करते हैं। किसका निर्माण करते हैं, ट्यूबवेल का। नलकूप या ट्यूबवेल जो हमारा है, अगर हम बात करते हैं तो गहरे कुएं से पानी ऊपर खींचना कष्टदायक होता है, अतः या इसलिए गहरे कुएं में धातु का पाइप डाल दिया जाता है। तो हम लोग क्या करते हैं, कुआं में ही धातु का पाइप डालेंगे या अलग से कम व्यास छिद्र बोर करके उसमें पाइप डाल देते हैं। तो अलग से छिद्र करेंगे, उसमें पाइप डाल देंगे। पाइप के ऊपर पंप और मोटर स्थापित किए जाते हैं जो पानी को ऊपर खींच लेते हैं, ठीक है। इस व्यवस्था, इस, सॉरी, इस व्यास को नल, इस व्यास को नलकूप या ट्यूबवेल कहते हैं, ठीक है। इस व्यास को नहीं, ये गलत है, ठीक है, सीधे लिखिए, इसको नलकूप या ट्यूबवेल कहते हैं, ठीक है। इसको व्यास छोड़ दीजिए, हटा दीजिए, तो इसको नलकूप या ट्यूबवेल कहते हैं, ठीक है। उथले कुओं की तुलना में ट्यूबवेल का पानी दे, देने की क्षमता जो है वो 10 से 15 गुना अधिक होती है। यानी सैलो वेल से हम उतना पानी नहीं निकाल सकते। अगर हम सैलो वेल से ज्यादा पानी निकालेंगे तो पानी उसमें सूख जाएगा, फिर थोड़ी देर बाद पानी इकट्ठा होगा, क्योंकि रिस कर उसमें पानी आता है। इसमें पानी पूरा भरा होता है परतों में, तो इससे पानी हम ज्यादा तेजी से निकाल सकते हैं। तो उससे अगर इसकी क्षमता की बात करें, भाई उसकी क्षमता तो यही ना जो पानी देने की क्षमता, तो इसकी अधिक होती है, उसकी अपेक्षा इसकी 10 से 15 गुना अधिक होती है, ठीक है। पानी देने की क्षमता 10 से 15 गुना अधिक होती है इसकी। नलकूप का जो व्यास है, अगर हम डाया की बात करते हैं तो सामान्यतः 10 सेंटीमीटर से 30 सेंटीमीटर तक की गहराई सौ मीटर या इससे अधिक हो सकती है, ठीक है। नलकूप से 40 से 50 लीटर प्रति सेकंड जल प्राप्त हो सकता है, इसलिए ध्यान रखिएगा कि इसका जो जल प्राप्त करने की जो एक तरह से दर है वो 40 से 50 लीटर प्रति सेकंड हम इससे जल प्राप्त कर सकते हैं। और ध्यान रखिए जो इसका डाया है वो ज्यादा नहीं होता, डाया 10 सेंटीमीटर से 30 सेंटीमीटर के बीच होता है और गहराई जो है वो ज्यादा होती है, 100 मीटर या इससे अधिक भी हो सकती है, ठीक है। कम भी में भी रहता है, 80 मीटर में भी हो जाता है, 70 मीटर में भी हो जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से इसकी गहराई रहती है ट्यूबवेल की। अब इसमें टाइप ऑफ ट्यूबवेल जैसे आपसे क्वेश्चन पूछे तो टाइप ऑफ ट्यूबवेल में हमारे तीन टाइप के ट्यूबवेल हैं, ठीक है। स्ट्रेनर नलकूप जिसको हम लोग स्ट्रेनर ट्यूबवेल बोलते हैं, दूसरा है कोटर नलकूप जिसको हम लोग कैविटी ट्यूबवेल बोलते हैं, तीसरा है झिर्रीदार नलकूप जिसको हम लोग स्लॉटेड ट्यूबवेल बोलते हैं, ठीक है। तो ये जो टाइप है ना, ये किस आधार पर टाइप को निर्धारित किया गया है, जो अंदर जो केसिन पाइप हम लोग डालते हैं उस केसिन पाइप में नीचे की तरफ हमारी एक पाइप होती है जिससे पा, पानी पाइप में आता है, ठीक है। पानी क्या होगा, साइड साइड से रिस कर उसी में आएगा, ठीक है, छन कर। तो उसके आधार पर यहां पर हम लोग कैटेगराइज कर रखे हैं इसको तीन टाइप का। अगर स्ट्रेनर पाइप लगेगी तो स्ट्रेनर में क्या होता है, छिद्र होता है, तो उसको हम लोग स्ट्रेनर नलकूप बोलते हैं। अगर कैविटी बना रहता है नीचे तो कैविटी हमारा नलकूप हो जाएगा, स्लॉट कटा होगा तो उसको स्लॉटेड ट्यूबवेल बोलेंगे। तो ये वाले ट्यूबवेल आपके घरों में लगे होते हैं इसमें से, ठीक है। स्ट्रेनर नलकूप की अगर हम बात करते हैं, ये स्ट्रेनर नलकूप में एक थोड़ा सा चित्र समझिएगा जरा, इसका चित्र से देखिए, ये स्ट्रेनर नलकूप का चित्र है। कहेंगे सर ये चित्र कैसा, यही एग्जाम में आपको बनाना है स्ट्रेनर नलकूप का। देखिए जो पाइप है ना, ये देख रहे हैं पाइप यहाँ पर ऐसे बाहर तक निकला रहता है इस प्रकार से, ठीक है। ये पाइप आपकी ऐसे होती है, ठीक है, इस प्रकार से। ये हमारा जो है जमीन स्तर है, यानी ग्राउंड लेवल है, जीएल है ये, ठीक है। तो जीएल ये आपका इस तरीके से रहता है, ये इस प्रकार से ग्राउंड लेवल रहेगा। अब ग्राउंड लेवल के ठीक नीचे वाला भाग में ये क्या है, देख रहे हैं, ये ये हमारी नॉर्मल ऐसे सॉफ्ट सॉइल रहती है, सॉफ्ट सॉइल, यानी एक तरह से ये अनकन्फाइंड एक्वीफर है। कैसा है ये, अनकन्फाइंड एक्वीफर एक तरह से है ये, ठीक है। और उसके बाद देखिए इम्परवियस स्ट्रेटा है, ये इन जो लेयर है ये ये आपका जो लेयर है ये एक्वाक्लूड है। क्या है ये, एक्वाक्लूड है, इम्परवियस है। इसमें ये चट्टान का होगा या क्ले होगा, ठीक है, ये चट्टान का होगा या क्ले का होगा, क्लियर। और कन्फाइंड एक्वीफर जो है हमारा है, अगर हम बात करते हैं, ठीक है, कन्फाइंड एक्वीफर की अगर बात करते हैं, एक मिनट रुकिए जरा।
ठीक है, तो यहाँ पर क्या है कि ये हमारा अनकन्फाइंड एक्वीफर है, ये एक्वाक्लूड है, ठीक है, यानी इम्परवियस स्टेटा होता है, एक्वाक्लूड होता है, क्ले या इसका होगा। फिर नीचे देखिए, फिर कन्फाइंड एक्वीफर आ गया, यानी कि इसमें भी पानी रहता है, फिर इम्परवियस है, फिर कन्फाइंड एक्वीफर है। तो जहाँ जहाँ पर कन्फाइंड एक्वीफर रहेगा ना, वहाँ वहाँ पर स्ट्रेनर पाइप लगा दी जाती है। जैसे ये पाइप अटैच करते हैं, बाकी जगहों पर ब्लेंड पाइप होती है। ब्लेंड पाइप मतलब यह है कि एकदम सादी पाइप रहती है, उस पाइप में कोई छिद्र नहीं रहता है। तो बाकी जगहों पर हम लोग ब्लेंड पाइप लगाएँगे। क्या बोलते हैं इसको, ये बैंड नहीं है, ब्लेंड होता है। ब्लेंड मतलब एक तरह से अंधा, ब्लेंड मतलब अंधा, ठीक है। तो ब्लेंड पाइप होती है, यानी कि एकदम सादी प्लेन पाइप होगी। फिर यहाँ पर बीच में क्या होता है, ये स्ट्रेनर पाइप होता है, इसमें छिद्र होता है पाइप में। फिर नीचे क्या होता है, इसमें ब्लेंड पाइप रहेगा। फिर हमारा जो है, तो जो ये कन्फाइंड एक्वीफर है ना, इसी कन्फाइंड एक्वीफर से क्या होता है, इसमें पानी आता है, ठीक है। ये जो कन्फाइंड एक्वीफर से है, इन इसी से पानी इसमें आएगा और पानी का लेवल यहाँ तक पूरा ऐसे मेंटेन रहेगा ऐसे, ठीक है। इस प्रकार से नीचे ये हमारा प्लग रहता है, ये कंक्रीट का इस तरह डाल देते हैं, या फिर आ, कोई भी प्लगिंग लोहे की नीचे छोड़ देते हैं, ऐसा पड़ा रहता है, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, यहाँ तक पूरा पानी, और पानी जो आएगा ना वो इसी कन्फाइंड एक्वीफर से ही आता है, ध्यान रखिएगा। और फिर इस तरह तो ये कई लेयरों को भेद कर बनाया जाता है, कई लेयर को जो है भेदा जाएगा, परवियस को इम्परवियस को भेद कर तब इसको बनाया जाता है, ठीक है, स्ट्रेनर ट्यूबवेल वाला। अब इसमें जरा ये थ्योरी पर चलते हैं, थोड़ा सा थ्योरी समझ लेते हैं, जो अभी बताए आपको यही सारी चीजें हैं इसमें। स्ट्रेनर नलकूप हमारा जो है, इस प्रकार के नलकूप में भूमि की अनेक पारगम्य तथा अपारगम्य पर्दों को, परतों को भेद कर, पारगम्य मतलब है जान रहे हैं आप, प्रवेश परतें कह सकते हैं इसको, और अपारगम्य परतें यानी कि कह सकते हैं अप्रवेश कह सकते हैं। तो प्रवेश और अप्रवेश परतों को क्या किया जाता है, भेद कर बनाया जाता है। पारगम्य या जलधारी परतों के सामने छिद्रित पाइप लगाते हैं, जिसको हम लोग स्ट्रेनर कहते हैं, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर छिद्रित पाइप लगाएँगे। और अपारगम्य परतों के सामने साधारण परिधि वाले पाइप, जिसको हम लोग ब्लाइंड पाइप कहते हैं, क्या कहते हैं, ब्लाइंड पाइप। तो ये ब्लाइंड पाइप में क्या होता है, छिद्र नहीं होता है, उसको डालते हैं। स्ट्रेनर के छिद्र इतने महीन होते हैं कि जलधारी परतों से पानी तो पाइप में आ सकते हैं, परंतु या लेकिन इसके साथ बहकर आते बालू के कण बाहर ही रुक जाते हैं। जैसे पानी तो अंदर आएगा, अगर अपने साथ बालू भी ला रहा है तो बालू फिर अंदर नहीं जाने देगा, क्योंकि इतने महीन छिद्र होते हैं कि बालू वगैरह बाहर रुक जाते हैं, ठीक है। स्ट्रेनर व सामान्य पाइप एक के ऊपर एक रखकर ऊर्ध्व सीधे में चूड़ीदार जोड़ द्वारा कसे जाते हैं, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए ऐसे लगाएँगे, जैसे मान लीजिए ऊपर साधारण पाइप हो गई, अब नीचे जो है ना यहाँ पर, यहाँ से ऐसे क्या कर देते हैं ऐसे, ये हमारी स्ट्रेनर पाइप हो गई, इसमें छिद्र रहेगा, ठीक है, ऐसे छिद्र रहेगा। फिर साधारण पाइप हो जाएगी, फिर हमारे स्ट्रेनर पाइप हो जाएगी, ऐसे छिद्र रहेगा। तो चूड़ीदार जोड़ द्वारा ये जुड़े होते हैं, उसमें टाइट हो जाते हैं अच्छे से, ठीक है।
स्ट्रेनर नलकूप में पानी सभी जलधारी परतों से पाइप में घुसता है, इसलिए अधिक मात्रा में पानी उपलब्ध रहता है। यह पानी पंप द्वारा ऊपर खींच लिया जाता है। फिर हम लोग इसमें पंप डालकर और पाइप डालकर पानी खींच लेते हैं। एक तरह से ना ये केसिन पाइप होती है। कैसी पाइप होती है? केसिन पाइप होती है। तो केसिन पाइप ही स्ट्रेनर पाइप, पाइप और ब्लैंड पाइप के रूप में डाली जाती है। ठीक है, आई बात समझ में, क्लियर है? तो ये हमारा स्ट्रेनर नलकूप हो गया। नेक्स्ट हम लोग यहां पर देखेंगे कोटर नलकूप, क्योटी ट्यूबवेल। कभी-कभी ना ये अलग से ही ट्यूबवेल लिख के आ जाएगा तो आपको फिर वहां पर देखना रहेगा, ठीक है, कभी-कभी अलग से ही लिख किया जाता है, ध्यान रखिएगा। तो ये क्या है, कैविटी ट्यूबवेल है। इसमें क्या होता है, पूरा साधारण पाइप होती है, लेकिन नीचे क्या होता है ना, नीचे यहां पर हमारा जो है, जैसे कोई हमारा यहां पर एक परवियस लेयर होता है और उसी में ढेर सारा पानी इकट्ठा होता है, ऐसा कभी-कभी खुद जाता है, ठीक है, जहां पर पानी बराबर निकलता रहता है। तो ये कोटर ट्यूबवेल है, कोट, कैविटी ट्यूबवेल है, कोटर नलकूप। यह एक प्रकार का कम गहरा, कैसा है ये, ये कम गहरा, बहुत ज्यादा गहराई में नहीं होता है, कम गहरा साधारण नलकूप होता है जिसमें कोई स्ट्रेनर नहीं लगता। इसमें कोई भी स्ट्रेनर नीचे नहीं लगा होता है, न कोई भी, आ, एक तरह से साधारण पाइपें सीधे होती हैं ये। इसमें पानी कुएं की तली में बने कोटर यानी कैविटी से प्राप्त किया जा सकता है। कोटर नलकूप में केवल एक ही जलधारी तह से पानी प्राप्त होता है, ठीक है, केवल एक ही जलधारी तह होती है और ज्यादा इसमें तहें नहीं होती हैं, ठीक है, इसी से पानी क्या होता है, बाहर निकलता है, ठीक है, कैविटी ट्यूबवेल से। आगे हम बात करेंगे यहां पर नेक्स्ट है झिर्रीदार नलकूप, स्लॉटेड ट्यूबवेल। तो एक बार स्लॉटेड ट्यूबवेल की तरफ चलते हैं, देखते हैं स्लॉटेड ट्यूबवेल में क्या खास बात होती है। देखिए ये रहा स्लॉटेड ट्यूबवेल का चित्र। अब ये सब चित्र याद कर लीजिएगा, एग्जाम में यही सब चित्र आपको बनाने हैं। तो यहां पर जब हम देखते हैं कि इस चित्र में जरा देखिएगा कि ये हमारा जो है नीचे आया और ये कंफाइंड एक्वीफर में आता है। कहां पर आता है? कंफाइंड एक्वीफर में ही आता है। और इसमें नीचे क्या होता है ना कि ये देखिए, ये इस प्रकार से यहां पर स्लॉट कटा हुआ देख रही है, ये पूरा ऐसे स्लॉट, स्लॉट कटने का मतलब ऐसे ये बॉक्स टाइप का स्लॉट छोटा छोटा उसमें कटा रहता है, पाइप में पाइप लगी होती है, स्लॉट कटा होता है, ठीक है। और ये ग्राउंड ग्रेवल सराउंडिंग है, किनारे किनारे से ये देखिए इसमें क्या होता है, किनारे यहाँ पर गैप होता है, ध्यान समझिएगा, ये किनारे ये गैप है, ठीक है। तो इसी गैप में यहाँ पर क्या होता है, ग्रेवल जो हमारी गिट्टियां होती हैं छोटी छोटी, इसमें भर दी जाती हैं ऐसे। तो ग्रेवल जब भरेंगे पूरा ग्रेवल ऐसे फैल जाता है, तो पानी इसमें रिस्क कर इसमें आएगा और ये केसिन पाइप होता है और फिर हम लोग यहाँ पर पाइप डालकर क्या करते हैं, पानी निकाल लेते हैं। एक बार ये कंप्रेस्ड एयर छोड़ते हैं, कंप्रेस्ड एयर छोड़ेंगे ना जब अंदर, तो ये प्रेशर से जाएगा तो ये साफ करता है, देन उसके बाद बगल से यहाँ पर पानी निकलता है, ठीक है, या फिर पंप डालकर भी निकालते हैं डायरेक्टली, ठीक है, जरूरी नहीं कंप्रेस्ड एयर डालें, ठीक है। तो यहाँ पर मेन पाइप हमारी ये रही और नीचे अंदर पाइप डाल के तब पानी इसमें से निकालते हैं। तो जब पर्याप्त गहराई 80 से 20 100 मीटर, ध्यान रखिएगा, जब पर्याप्त गहराई 80 से 100 मीटर जो है तक बोर होल करने पर भी एक जलधारी परत मिल जाए, ठीक है, जैसे बहुत सारी परतें नहीं मिल रही, लास्ट में एक मिल गई, तो वहां पर हम लोग स्लॉटेड ट्यूबवेल लगाएंगे। और उस तह के ऊपर की अप्रवेश परत में दृढ़ न हो तो स्ट्रेनर प्रकार का, कोटर प्रकार का कोई भी नलकूप उपयुक्त नहीं होता है। तो ऐसी स्थिति में झिल्लीदार नलकूप का निर्माण किया जाता है। मान लीजिए कि हमारा वहां पर स्ट्रेनर भी नहीं हम पर टाइप का लगा पा रहे हैं, ना ही कोटर टाइप का लगा पा रहे हैं, और नीचे हमारी सबसे नीचे क्या मिली है, एक्वीफर मिला हुआ है, कन्फाइंड एक्वीफर। तो ऐसे सिचुएशन में हम लोग वहां पर स्लॉटेड ट्यूबवेल बनाते हैं, ठीक है। झिर्रीदार नलकूप स्लॉटेड ट्यूबवेल जलधारी परत के सामने साधारण स्ट्रेनर के स्थान पर, किसके स्थान पर, साधारण स्ट्रेनर के स्थान पर झिर्रीदार पाइप लगाया जाता है। क्या करते हैं हम लोग, झिर्रीदार पाइप लगाते हैं। इस नलकूप में छिद्र यानी बोर झिर्रीदार पाइप के व्यास से काफी बड़ा रखा जाता है। यदि झिर्रीदार पाइप का व्यास 15 सेंटीमीटर है तो छिद्र 40 सेंटीमीटर लिया जा सकता है, ठीक है। ध्यान रखिएगा कि यहां पर जो झिर्रीदार पाइप का व्यास है वो 15 सेंटीमीटर, तो छिद्र का हम लोग क्या करेंगे, 40 सेंटीमीटर लिया जा सकता है। ध्यान रखिएगा इस चीज को, ठीक है। नहीं तो क्या होगा कि पता चला कि आप आ, उसमें जो है ना, आप देखिए कहने के ये मतलब है कि जो मान लीजिए बोरिंग आप कर रहे हैं, ये बोरिंग आप 40 सेंटीमीटर डाया का करिए, ठीक है, और जो इसमें केसिंग पाइप, झिर्रीदार पाइप डाल रहे हैं वो आपका कम डाया का रहेगा, यानी कम डाया का मतलब है कि 15 सेंटीमीटर रहेगा, ये कहने का मतलब है, ठीक है। झिर्रीदार पाइप को छिद्र में डालकर इसके साथ केसिंग पाइप के मध्य वलयाकार रिक्त में, जो ये रिक्त बच रहा है ना किनारे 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 किनारे, ये रिक्त कैसा होता है इस प्रकार से, जैसे ये हमारा खुदाई की है, अब इस प्रकार से ये पाइप डाल दिए तो ये किनारे किनारे वाले भाग होते हैं, इसको वलयाकार रिक्त बोलते हैं। ये इसका जो होता है ना साइज, वो 0.5 से 2.5 mm के बीच बहुत कम रहता है, उसी में हम लोग गिट्टी डाल देते हैं। क्या डालते हैं, गिट्टी डाल देते हैं, ठीक है, बजरी भर दी जाती है। ये mm नहीं, इसका हम लोग सेंटीमीटर कर लीजिए तो ज्यादा ठीक है, सेंटीमीटर कर लीजिए, mm नहीं, ठीक है। तो इसमें हम लोग क्या करते हैं, गिट्टी डालेंगे, भर देते हैं पूरा, ठीक। इस टाइप को हम लोग स्लॉटेड बोलते हैं। आइए नेक्स्ट चैप्टर शुरू करते हैं। चैप्टर नंबर पहला खत्म होता है। चैप्टर नंबर पहला में जितने टॉपिक थे उन सभी टॉपिकों से क्वेश्चन बनते हैं, इस चीज को ध्यान रखिएगा, उन सभी टॉपिकों को, ठीक है। वेल बुक में नहीं है तो आपके सिलेबस में है बच्चे, वेल बुक में नहीं है तो सिलेबस में, ऐसा हो ही नहीं सकता बुक में नहीं है, बुक में जरूर होगा, ठीक है। हाँ, बुक में आपको जरूर मिलेगा, ठीक है। चलिए यहां पर हम देखते हैं नेक्स्ट, यहां पर देखेंगे, ठीक है, क्वेश्चन।
क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, तीन क्वेश्चन आपका चैप्टर नंबर फर्स्ट से हो गया। क्वेश्चन नंबर चौथा देखेंगे, चैप्टर नंबर सेकंड पर आ गए हैं। कहां पर आ गए? चैप्टर नंबर सेकंड पर आ गए। तो ये भी सबसे ज्यादा हाईलाइटेड क्वेश्चन है पूछा जाने वाला। इस इस चैप्टर नंबर सेकंड में टाइपिंग नहीं हो पाया था, इसलिए इसमें जो है नोट्स का ही कट करके लगा रहे हैं। बाकी चैप्टर थर्ड से फिर टाइपिंग आ जाएगा, ठीक है। तो जो भी है कंटेंट पढ़ने से मतलब रखिए, बाकी चीजें हम आपको सारी मोस्ट मोस्ट चीजें उपलब्ध करा दे रहे हैं जो जो बार बार एग्जाम में पूछ रहा है, ठीक है। चौथा यहां पर प्रति व्यक्ति प्रतिदिन जल की मांग किसे कहते हैं, भारतीय मानक के अनुसार यह मात्रा कितनी ली जाती है, ऐसा क्वेश्चन पूछता है। या डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ सकता है कि प्रति व्यक्ति प्रतिदिन जल की मांग जो है भारतीय मानक के अनुसार बताइए क्या होगा, कितना होगा, ठीक है। What is the per capita daily demand of water according to the Indian standard, how much is the quantity जो है टेकन राइट, लिखिए क्या क्वांटिटी है लिखिए। तो प्रति व्यक्ति जल की मांग per capita consumption of water, ठीक है। तो ये जो है जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा तो आपको ध्यान रखना है कि क्या लिखना है इसमें, ठीक है। तो पहले इसको बताना है, अगर डेफिनेशन पूछ रहा है मांग किसे कहते हैं, डिमांड किसे कहते हैं, पर कैपिटा वाटर कंजम्पशन, ठीक है। तो एक व्यक्ति को अपने दैनिक कार्यों में, किसी भी व्यक्ति को अपने दैनिक कार्यों के लिए 24 घंटे में पानी की जितनी मात्रा की आवश्यकता होती है उसे प्रति व्यक्ति प्रतिदिन जल की मांग कहते हैं। बात समझ रहे हैं? यानी कोई भी व्यक्ति है अगर उसके दैनिक कार्यों के लिए 24 घंटे में पानी की जितनी मात्रा उसको आवश्यकता पड़ती है उसे प्रति व्यक्ति प्रतिदिन जल की मांग कहते हैं। यह मांग लीटर अथवा गैलन प्रति मिनट में एलपीसीडी में आकी जाती है। तो ध्यान रहे कि आपसे कोई भी अगर क्वेश्चन पूछा कि प्रति व्यक्ति जल की मांग क्या है तो क्या बताएंगे? प्रति व्यक्ति जल की मांग क्या है? किसी भी व्यक्ति को या कोई भी एक व्यक्ति को, ध्यान रखिएगा एक व्यक्ति इसमें होना चाहिए, किसी भी व्यक्ति मतलब एक व्यक्ति रहे, को अपने दैनिक कार्यों के लिए 24 घंटे में पानी की जितनी मात्रा की आवश्यकता होती है उसे प्रति व्यक्ति प्रतिदिन जल की मांग कहते हैं, ठीक है। अब ये भारतीय मानक के अनुसार अगर हम बात करें इंडियन स्टैंडर्ड, भारतीय मानक के अनुसार IS ग्यारह सौ बहत्तर उन्नीस सौ तिरानवे तथा नेशनल बिल्डिंग कोड एनबीसी के अनुसार दैनिक कार्यों के लिए प्रति व्यक्ति प्रतिदिन मांग पानी की सामान्य मांग 135 लीटर ली जाती है। 135 लीटर यानी किसी भी एक व्यक्ति को एक दिन में 24 घंटे में सभी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए क्या होगा, आपको पानी की जो मांग होगी वो 135 लीटर लिया जाएगा, ठीक है। अब 135 लीटर में क्या-क्या चीजें होंगी ये भी आपको एग्जाम में लिखना होगा, इस चीज को ध्यान रखिएगा, तभी आपको नंबर 5 नंबर मिलेगा। तो पीने के लिए आपका 5 लीटर, क्या लिखेंगे, याद कर लीजिए इसको, बार बार लिख कर याद कर लीजिए, लिखेंगे याद करेंगे तो याद हो जाएगा, बार बार आप लिखिए याद करिए याद हो जाएगा, ठीक है। ऐसे मुजबानी लेके पढ़ने से नोट्स नहीं होगा, ध्यान रखिए, कलम को भी चलाइए, हाथों को प्रैक्टिस में लाइए, तब होगा। तो पीने के लिए पांच लीटर, ठीक है, और नहाने के लिए पचपन लीटर, कपड़े धोने के लिए बीस लीटर, फ्लशिंग यानी मल बहाने के लिए शौचालय में तीस लीटर, साफ सफाई के लिए बर्तन के लिए दस लीटर, बर्तन साफ करने के लिए दस लीटर, सफाई और फर्श धोने के लिए दस लीटर है, बर्तन साफ करने के लिए दस लीटर, दस दस लीटर अलग अलग है। भोजन बनाने के लिए पांच लीटर, खाना बनाने के लिए पांच लीटर, तो टोटल एक सौ पैंतीस लीटर प्रति व्यक्ति प्रतिदिन हो जाता है। ध्यान रखिएगा, एग्जाम में ये क्वेश्चन आएगा ही आएगा, देख लीजिएगा आप, ये क्वेश्चन आपसे पूछेगा ही पूछेगा, इसलिए इस क्वेश्चन को एकदम रट डालिए, एकदम जहन में बैठा लीजिए, दिमाग में बैठा लीजिए, ठीक है। आरबीटी के पेपर आने के बाद अभी तो एक बार पढ़ लीजिए, फिर आने के बाद एक बार रिवीजन मारिएगा फटाफट, ठीक है, और रिवीजन से याद कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पांच। क्वेश्चन नंबर पांच कई तरीके से क्वेश्चन पूछा हुआ है, कई लोग इसमें गलती करके आते हैं, ठीक है। जैसे क्वेश्चन क्या है, देखिए तीन बार क्वेश्चन पूछा है, तीनों बार अलग अलग टाइप से अलग अलग तरीके से क्वेश्चन पूछा। क्या पूछा है, विभिन्न प्रकार के पानी की मांग को लिखिए एवं समझाइए, औद्योगिक पानी की मांग के बारे में समझाइए। देखिए जब भी क्वेश्चन विभिन्न प्रकार के पानी की मांग लिखने के लिए आएगा तो आप पिछला वाला क्वेश्चन जो हम बताएं प्रति व्यक्ति वाला वो मत लिखिएगा, ठीक है। इसके लिए दूसरा है, यहां पर यह कह भी रहा है ना, औद्योगिक पानी की मांग के बारे में समझाइए, यानी इंडस्ट्रियल जो वाटर डिमांड है उसके बारे में इसमें समझाना है आपको। Write and explain the demand of demand of different type of water, explain the demand of industrial water. दूसरे तरीके से क्या क्वेश्चन पूछा, एक बार और फिर पूछा, जब घरेलू उपयोग, फैक्ट्री के उपयोग, जन उपयोग हेतु प्रति व्यक्ति प्रतिदिन जल की खपत का वितरण विवरण लिखे। पिछली बार ये क्वेश्चन शायद पूछा था दो हजार उन्नीस, अठारह, बीस उसमें शायद पूछा था क्या ये। कुछ लोग क्या करके आए थे पता है, कुछ लोग सोचे ना कि घरेलू उपयोग बोल दिया है और फैक्ट्री उपयोग, तो इसका मतलब है प्रतिदिन प्रति व्यक्ति बोल दिया तो एक सौ पैंतीस लीटर वाला लिख के आ गए। नहीं, इसमें दो सौ सत्तर लीटर वाला वाला लिखना है, ठीक है, क्योंकि ये फैक्ट्री, घरेलू, जन उपयोग सब कह दिया, तो उसमें भी प्रति व्यक्ति प्रतिदिन जल की खपत का ब्यौरा लिखना होता है। यहां पर नेक्स्ट है घरेलू आवश्यकताओं के अतिरिक्त, घरेलू आवश्यकताओं के जो अतिरिक्त है पानी के अन्य कार्यों की आवश्यकता बताइए, ठीक है। अब जरा देखिए, घरे घरेलू अगर सिर्फ घरेलू के लिए कहता तब तो हम एक सौ पैंतीस लीटर वाले लिखते, अगर इसके अतिरिक्त कह दिया है तब पानी के अन्य कार्यों की आवश्यकता बतानी तो दो सौ सत्तर लीटर वाला ही लिखा जाएगा। क्वेश्चन एक, क्वेश्चन का आंसर एक ही है, लेकिन क्वेश्चन अलग अलग तरीके से पूछा है, इसलिए क्वेश्चन को समझकर तब लिखिएगा, नहीं तो कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक है।
तो यहाँ पर जरा देखिए, अब ये क्वेश्चन यही वाला है, उस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर यही है। मैं बताया था किसी नगर या टाउन के लिए ना, बताया था किसी नगर या टाउन के लिए कुल पानी की मांग, total water requirement by a town. तो ये जो टाउन के लिए रिक्वायरमेंट है ना, ये प्रतिदिन कुल पानी की मांग होती है और ये प्रति व्यक्ति ही होती है, ठीक है। जैसे इसमें घरेलू उपयोग के लिए जो हम बताए थे अभी 135 लीटर वो ऐड हो जाएगा, 135 लीटर पर पर्सन पर डे, यानी लीटर प्रति व्यक्ति प्रतिदिन। अब इसमें औद्योगिक वाला जुड़ जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, औद्योगिक और व्यावसायिक उपयोग के लिए 40 लीटर याद कर लीजिए, सार्वजनिक तथा अन्य उपयोग के लिए 25 लीटर याद कर लीजिए। जैसे सार्वजनिक करने में हॉस्पिटल हो गए, कॉलेज वगैरह हो गए, ठीक है, ये सब। अग्निशमन के लिए 15 लीटर प्रति व्यक्ति प्रतिदिन याद कर लीजिए। क्षति, चोरी तथा व्यर्थता के लिए, बहुत सारे लोग चोरी कर लेते हैं, क्षति हो जाती, पाइप टूट जाती है, रिसन होता रहता है, इसके लिए 55 लीटर बहुत ज्यादा है, सोचिए। तो कुल यह जोड़ेंगे तो कुल आ जाएगा 270 लीटर प्रति व्यक्ति प्रतिदिन, ठीक है। क्या आ जाएगा, 270 लीटर प्रति व्यक्ति प्रतिदिन। तो यही वाला आपको लिखना है, जब किसी घरेलू के अलावा अन्य सारा पूछे तो आपको यही सारा लिख दिया। हाँ, घरेलू के साथ साथ भी अगर पूछ रहा है कि ये चीजें हैं तब पर भी यही लिखना है। सिर्फ अगर किसी प्रति व्यक्ति प्रतिदिन के लिए अकेले पूछे तब 135 लीटर वाला लिखना है, ठीक है। इस चीज को ध्यान रखिएगा, नहीं तो फिर गड़बड़ हो जाएगा। तो नगर के लिए पानी की कुल आवश्यकता 270 गुणे जनसंख्या, जनसंख्या से 270 में गुणा कर देंगे तो किसी नगर के लिए पानी की कुल आवश्यकता आपका यहाँ पर निकल के आ जाएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आइए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6 है, एक नगर में पानी की प्रति व्यक्ति मांग किन कारकों पर निर्भर करती है? फैक्टर, देखिए मैं यहाँ पर हेडिंग हेडिंग बताया हूं, आप अगर बाय the way जल्दीबाजी में है हेडिंग हेडिंग भी लिख देते हैं तो ठीक है, नहीं तो आप समझे, समझ लीजिए, आप थ्योरी अपने आप से इसमें लिख सकते हैं। कोई नगर है, नगर में पानी की जो प्रति व्यक्ति मांग है, डिमांड है, जिसे कोई व्यक्ति डिमांड कर रहा है हमको 135 लीटर चाहिए या इससे ज्यादा भी चाहिए, तो 135 लीटर जो एक दिन उसको चाहिए एक व्यक्ति को, तो उसकी जो मांग है वो कौन-कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो उसकी डिमांड को प्रभावित कर सकते हैं, बताइए जरा। देखिए, प्रति व्यक्ति जल मांग को प्रभावित करने वाले कारक में, यहां पर मैं पॉइंट पॉइंट ऐड किया हूं, बाकी डिटेल्स में आपको मैं समझा दे रहा हूं, उसमें से आप लिख लीजिएगा, ठीक है। जैसे जलवायु, क्लाइमेट, अगर पॉपुलेशन, अगर हम बात करते हैं, जो पॉपुलेशन है, पॉपुलेशन अगर हमारा क्या, ओ सॉरी पॉपुलेशन नहीं, जलवायु क्लाइमेट कहिए, पॉपुलेशन अभी बताएंगे। यहां पर जो हमारा क्लाइमेट है, जलवायु, अगर गर्म जलवायु है, गर्म जलवायु के टाइम पर क्या होता है, पानी की डिमांड बढ़ जाती है ना। अगर गर्म जलवायु ज्यादा है तो डिमांड बढ़ेगी, है ना भाई, लोग ज्यादा नहाएंगे, पानी ज्यादा पिएंगे, ठीक है, आई बात समझ, क्योंकि गर्मी लगती है, कूलर में पानी डालते हैं तो वहां पर पानी की डिमांड ज्यादा होती है। अगर ठंडी जलवायु है तो ठंडी जलवायु में क्या होता है, पानी की डिमांड कम हो जाती है। तो एक तो ये क्लाइमेट फैक्टर डाल रहा है, ठीक है, तो ये चीज लिख दीजिएगा उसमें। जनसंख्या, पॉपुलेशन, अब जरा सोचिए अगर पॉपुलेशन ज्यादा है तो वहां पर डिमांड क्या होगी, पानी की बढ़ जाएगी, ठीक है। पॉपुलेशन कम है तो डिमांड घट जाएगी, ठीक है, ये स्वाभाविक सी बात है। आगे यहां पर बात करेंगे उपभोक्ता का स्तर, क्लास ऑफ कंज्यूमर। देखिए अगर हाई क्लास का आदमी है, काफी हाई फाई है, तो वो क्या करेगा, नहाएगा बढ़िया साबुन से, अच्छे से नहाएगा, टाइम देगा, ठीक है, नहाने में। तो अगर क्लास ऑफ कंज्यूमर जो है ना, अगर अच्छा है तो वो क्या करता है, पानी ज्यादा यूज करता है, ठीक है, व्यर्थ भी जाने देता है, तो उसकी महत्व को भी नहीं समझता एक तरह से अगर देखें, यूज ज्यादा करेगा, कोई चीज ये धुलना है बिना धुले हुए चीज नहीं उपयोग करेगा, ये सारी चीजें, तो वहां पर पानी की डिमांड बढ़ जाती है। अगर क्लास ऑफ कंज्यूमर लो है तो पानी उतना ज्यादा यूज नहीं करता, ठीक है, आवश्यकता के हिसाब से करेगा, बाकी अनावश्यक व्यस्त नहीं करेगा। जल की गुणवत्ता, क्वालिटी ऑफ वाटर, अगर पानी की क्वालिटी आप अच्छी देते हैं तो पानी की डिमांड बढ़ जाती है, क्योंकि लोग क्या करेंगे, पीना, धुलना, खाना बनाना, बहुत सारा यूज करेंगे, पानी बहुत अच्छा है। क्वालिटी ऑफ वाटर अगर आप घटाते हैं तो ऑटोमेटिक लोग क्या करेंगे, पानी बाहर से मंगा कर पिएंगे, बोलेंगे उतनी अच्छी क्वालिटी नहीं है, तो डिमांड घट जाती है, ठीक है। जल सप्लाई, सिस्टम ऑफ सप्लाई, अगर आप हम क्या करते हैं, देखिए सिस्टम ऑफ सप्लाई क्या है, दो तरीके की, एक तो कंटिन्यूअस है, एक डिसकंटिन्यूअस है। कंटिन्यूअस में क्या होता है, चौबीसों घंटे क्या होती है, पानी क्या होता है, सप्लाई होती रहती है। और जो हमारा ये डिसकंटिन्यूअस वाला है, इसमें पानी की चौबीसों घंटे सप्लाई नहीं होती। आप सोचिए जरा, चौबीसों घंटे अगर पानी की सप्लाई होगी तो पानी वहां पर क्या होगा, लोग हिसाब से ही यूज करेंगे, जान रहे पानी हमेशा आ रहा है, मीटर लगा हुआ है, तो वो हिसाब से यूज करते हैं, ठीक है। और अगर सुबह शाम जाता है ना तो लोग इकट्ठा भर के रख लेते हैं, बाद में उसको गिराते भी हैं, तो यहां पर पानी वेस्टेज ज्यादा जाता है। उचित दाब पर जल आपूर्ति, अगर पानी में जो प्रेशर है, प्रेशर पानी का क्या है, कम है, तो लोग कम यूज करेंगे, कम पानी उनको मिलेगा, ठीक है। अगर प्रेशर ज्यादा है तो पानी ज्यादा निकलता है, तो लोग ज्यादा यूज करने लगते हैं, तो वो क्या है, ये भी मायने रखता है। सीवेज, सीवरेज सिस्टम, कहीं पर अगर सीवरेज सिस्टम नहीं है ना तो पानी की डिमांड घटेगी। क्यों? क्योंकि पानी बहाने के लिए व्यवस्था नहीं है। अगर सीवरेज सिस्टम है तो लोग मनचाहा पानी बहाएंगे, ठीक है, क्या करेंगे, मनचाहा पानी बढ़ाए, बना, बहा, बहाएंगे, ठीक है। और ये जो मीटर वाला सिस्टम है ना, ये कंटिन्यूअस में ही मीटर वाला सिस्टम लगता है, इसलिए मीटर का अलग से नहीं बता रहे हैं, मीटर सिस्टम, ठीक है। तो ये नोट कर लीजिएगा और इससे अपना बना के लिख दीजिएगा जितना मैं समझाया आपको, ठीक है। चलिए, तो क्वेश्चन नंबर छह आपका कंप्लीट होता है। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सात, पानी की दैनिक खपत में उतार चढ़ाव को समझाइए। ये भी क्वेश्चन पूछ, पूछा जाता है कि कैसे फ्लक्चुएशन को बताना है। तो हम यहां पर फ्लक्चुएशन का एक ग्राफ है, उस ग्राफ से फ्लक्चुएशन को समझेंगे, ठीक है। ध्यान से देखिएगा, इस ग्राफ से फ्लक्चुएशन को यहां पर समझते हैं।
देखिए क्वेश्चन नंबर सात है, पानी की दैनिक खपत में उतार चढ़ाव को समझाइए। Explain the fluctuation in the daily consumption of water. फिर एक बार क्वेश्चन पूछा कि दैनिक जीवन में पानी की खपत को ग्राफ द्वारा बताइए, तो ऐसे भी क्वेश्चन पूछ लेता है, ग्राफ द्वारा आपको बताना है, ठीक है। Illustrate the consumption of water in daily life with the help of graph, graph की मदद से आपको समझाना है, ठीक है। तो पहले समझिएगा कि पानी की आखिर खपत में उतार चढ़ाव है क्या चीज। पानी की दैनिक खपत में उतार चढ़ाव, fluctuation in daily consumption of water, इसमें अगर हम बात करते हैं तो दिन रात के दिन रात के 24 घंटे में नगर में पानी की खपत एक जैसी नहीं रहती। भले आप सप्लाई करिए, आप ये भी जानते हैं कि कहीं पर भी लगातार चौबीसों घंटे में दिन रात अगर मिला ले पूरे चौबीसों घंटे में नगर की जो खपत है एक जैसी नहीं मिलेगी, हमेशा फ्लक्चुएट करेगा। शाम के समय में ज्यादा पानी की डिमांड हो जाएगी, ज्यादा लोग यूज करेंगे, ज्यादा खपत होगी। सुबह के टाइम में ज्यादा खपत होगी, दोपहर के टाइम में कम खपत होगी। तो इस तरह से वो फ्लक्चुएशन बना रहता है, ठीक है। तो यह समय के साथ प्रति घंटा बढ़ती या घटती रहती है, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, उतार चढ़ाव बोलते हैं, दैनिक खपत में उतार चढ़ाव। तो कभी भी चौबीसों घंटे में नगर में पानी की खपत एक जैसी नहीं बनी रहती है, ये हमेशा क्या होता है, समय के साथ घटता बढ़ता रहता है, ठीक है, प्रति घंटा के हिसाब से। प्रातः काल तथा संध्या में घरेलू तथा आवश्यक कार्यों के लिए पानी की आवश्यकता अधिक रहती है, ऐसा भी होता है, ठीक है। थर्ड सेमेस्टर की क्लास चला दो, थर्ड सेमेस्टर की क्लास तीन बजे चलेगी, तीन या चार भी हो सकता है क्योंकि इनकी अभी यहां तक चलाएंगे समय। तीन बजे वैसे लगाया हूं, ठीक है, नहीं तो चार बजे भी कर सकता हूं, ठीक है, देखिएगा। तो लगी हुई है बीसी की क्लास, बीसी आज खत्म कर देंगे, ठीक है, आज बीसी कंप्लीट कर देंगे, कल से आपकी सीटी चालू कर देंगे, नहीं तो सीटी नहीं चालू करेंगे, सीटी में से समय भी है, सीटी उधर चाहे पढ़ा देंगे आपका, देखेंगे तो ईएस चालू कर देंगे, ठीक, इन्वायरमेंटल स्टडीज खत्म करना है। चलिए, तो यहां पर क्या है, दैनिक जीवन में पानी की खपत को ग्राफ द्वारा बताइए, Illustrate the consumption of water in daily life with the help of graph, ठीक है। तो यहां पर जरा समझिएगा कि इसमें मैं बताया था कि ये बता ही दिया कि चौबीसों घंटे में जो नगर में पानी की खपत है वो एक जैसी नहीं रहती है, प्रति घंटा घटती बढ़ती रहती है, ये तो बता ही चुका। प्रातःकाल संध्या में घरेलू तथा आवश्यक कार्यों के लिए पानी की आवश्यकता अधिक रहती है या दैनिक औसत खपत से दो से ढाई गुना अधिक हो जाती है, तो सुबह शाम ज्यादा डिमांड हो जाती है, दो से ढाई गुना बढ़ जाती है, ठीक है। पानी की खपत में उपरोक्त उतार चढ़ाव को समय की इकाई पर पानी की प्रति घंटा परिवर्तन आवरली वेरिएशन कहते हैं। क्या बोलते हैं? आवरली वेरिएशन, प्रति घंटा के हिसाब से उतार चढ़ाव अगर हो रहा है।
ठीक है, उसको क्या बोलेंगे? आवरली वेरिएशन। जल मांग को इस परिवर्तन को देखते हुए वितरण पाइपों से औसत मांग के दो ढाई गुने से ढाई से गुना अधिक सप्लाई करने की व्यवस्था की जाती है, या पानी की चरम मांग पीक डिमांड कहते हैं। ठीक है, क्या कहेंगे? पीक डिमांड। तो पानी की पीक डिमांड क्या है? जब हमारा क्या है, औसत मांग के ढाई गुना से अधिक सप्लाई कर दिया जाता है, पानी की डिमांड क्या होती, पूर्ति होती है, तो उसको हम लोग पीक डिमांड कहते हैं। पीक डिमांड में जो हमेशा औसत है उससे दो से ढाई गुना पानी सप्लाई अधिक करते हैं, और वो भी सुबह और शाम के टाइम पर। ध्यान रखिए, कब कब? सुबह और शाम के टाइम पर, संध्या के टाइम पर। ठीक है, अब यहाँ पर अगर जो ये हम लोग पीक फैक्टर इसमें देखिए, जैसे हमारा जो औसत है, ध्यान रखिएगा, जो औसत है, औसत में ही क्या करते हैं हम लोग पीक फैक्टर का गुणा कर देते हैं। ठीक है, अगर पीक फैक्टर का गुणा करेंगे तो यही कुल हमें क्या है, पानी सप्लाई करनी है। किसके समय? पीक डिमांड के टाइम पर, पीक डिमांड के टाइम पर। ठीक है, तो पीक डिमांड के टाइम पर हम लोग क्या करते हैं, पीक फैक्टर जो औसत रहता है उससे गुणा करके, जिसे यहाँ पर ढाई गुना बताया ना, ये जो ढाई गुना ये गुणा कर रहे हैं ये पीक फैक्टर ही है। ठीक है, अब ये पीक फैक्टर जो है जनसंख्या के आधार पर डिसाइड होता है। जैसे पचास हजार तक जनसंख्या है, अगर पचास हजार तक जनसंख्या है तो हम तीन से गुणा करते हैं। किससे गुणा करेंगे? तीन से। ठीक है, पचास हजार से दो लाख तक है तो ढाई से करेंगे, और दो लाख से ऊपर है तो दो से करेंगे। अभी आपके मन में ये चलेगा कि सर जनसंख्या बढ़ रही है तो पीक फैक्टर बढ़ाना चाहिए, आप घटा रहे हैं पीक फैक्टर। वो इसलिए घटा रहे हैं बच्चे कि देखिए ज्यादा जनसंख्या अगर है तो जरूरी है क्या कि सभी पानी पूरा उपयोग कर लें? बताइए, कुछ न कुछ बचेगा ही, वेस्टेज जाएगा ना, तो इसीलिए पीक फैक्टर कम करते जाते हैं क्योंकि वो उसी में मैनेज हो जाता है। ठीक है, इस चीज को हमेशा ध्यान में रखते हैं। क्लियर? तो जल की पर, इसलिए ये क्या हो रहा है, घटता चला जा रहा है। जल की परम मांग, पीक डिमांड, पीक डिमांड सामान्यतः प्रातः काल में छह से नौ बजे तक और सायंकाल में छह से आठ बजे तक, ध्यान रखिएगा। प्रातः काल मतलब सुबह के टाइम छह से नौ बजे तक ज्यादा रहता है और शाम को समय छह से आठ बजे तक ज्यादा रहेगा। हम इसे, इन्हें हम चरम घंटे पीक आवर भी कहते हैं। ठीक है, ये जो आवर है पीक डिमांड में जो टाइम होता है उसको आवरली अगर देखा जाए तो पीक आवर बोलेंगे। प्रति घंटा पानी की मांग में परिवर्तन फिगर में दिखाया गया है। आइए चित्र से ग्राफ द्वारा समझते हैं इसको, ध्यान से चित्र को देखिएगा, समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर अर्थमेटिकल ग्राफ है और इसमें जो है पानी की जो डिमांड है वो है और घंटा यानी कि जो प्रति घंटा कितना सप्लाई हो रहा है उस हिसाब से। यहाँ पर देखिए जरा सा, जो ये वाई एक्सिस है, ये वाई एक्सिस पर क्या है आपका, ये पानी की डिमांड लीटर में दिखाया गया, ऊपर की तरफ जा रहा है, और ये हमारा जो है एक्स एक्सिस की तरफ क्या है, ये हमारा जो है दिखाया जा रहा है समय, जो समय आपका है। जैसे ये जीरो बज के, जीरो कब बजता है भाई, रात के जो बारह बजता है रात में, और ये रात में जीरो बजता है।
तो रात में क्या होता है ना, बहुत कम पानी की आवश्यकता होती है। कुछ ही लोग ऐसे हैं शहर में जो भोर वगैरह में पानी उपयोग करते हैं, एक बजे दो बजे। तो यहाँ पर रात को 12 बजे करीब 40 लीटर जो है पर डे मतलब यूज हो रहा है 40 लीटर प्रति घंटा के हिसाब से। तो इस तरह से 40 से 40 से फिर और घटेगा। भोर चार बजेगा, जब देखिए चार बजे भोर हो गया, एएम है ना ये एएम, तो भोर चार बजे क्या होता है, अब यहाँ से पानी की डिमांड बढ़ने लगेगी, क्योंकि आपके दादाजी उठेंगे, आपके पापा वापा उठ जाएंगे धीरे धीरे। अब कुछ देर बाद आप भी देखिए पांच चार पांच छह सात आठ, सुबह आठ बजे तक ना पानी की डिमांड बहुत तेजी के साथ बढ़ेगा। देख रहे हैं कि इतना तेजी से बढ़ा, क्योंकि सभी उठ चुके हैं, नहाएंगे, कपड़ा धुलेंगे, इस तरह से डिमांड बढ़ जाएगा पानी की। और ये देखा गया कि जैसे नौ दस बजता है बहुत ज्यादा हाई हो जाता है, क्योंकि इसी समय सब नहाते हैं, कपड़ा धुलते हैं। और फिर दस ग्यारह बजे के बाद जैसे आप स्कूल चले गए, आप पापा ऑफिस चले गए, सब काम पे चले जाते हैं, तो ये डिमांड घटने लगता है और तेजी के साथ बारह बजे तक में बहुत तेजी के साथ घट जाता है। देख रहे हैं बहुत तेजी के साथ घटा, और फिर ये घटता ही चला जाएगा। कब तक? दोपहर दोपहर में एकदम घट जाएगा, एक दो बजे कोई यूज ही नहीं करेगा पानी, तो घटता जाएगा डिमांड। जैसे फिर तीन चार बजेगा फिर बढ़ना शुरू हो जाएगा। देखिए चार बजे से बढ़ना शुरू हो जाएगा भोर सेकंड मीटिंग, क्योंकि फिर क्या होगा, लोग बर्तन धुलेंगे, लोग जो है कॉलेज विद्यालय से आप आ जाएंगे, तो बढ़ता जाएगा। फिर सात आठ बजे पापा लोग आ जाएंगे रात के समय, फिर बहुत लोग नहाते भी हैं, कपड़ा धुलते हैं, शाम के समय कपड़ा खान बर्तन धुलते हैं, तो यहाँ पर पानी की डिमांड फिर बढ़ती है, लेकिन सुबह की अपेक्षा कम बढ़ती है, क्योंकि उतना ज्यादा नहीं लोग यहाँ पर नहाते हैं। और फिर ये क्या होता है, तेजी के साथ फिर घटने लगता है रात में, और फिर ये रात को बारह बजे फिर घट जाता है। इस तरह से क्या होता है, ये हमारी जो है उतार चढ़ाव होता रहता है, ठीक है। यही फ्लक्चुएशन है। क्या है ये? यही फ्लक्चुएशन है। तो अगर हम इस पर क्या करें, इस पर हम एवरेज ऐसे देखें, अगर ये पूरा एवरेज बनाए तो ये हमारा औसत डिमांड, एवरेज डिमांड होता है। इसी एवरेज डिमांड में ही हम लोग क्या करते हैं, पीक फैक्टर से गुणा कर देते हैं और हम लोग क्या करते हैं, पानी बढ़ाकर। किस टाइम पर, टाइम हमारा ये फिक्स है कि सुबह जो है छह से लेकर नौ बजे तक, शाम को भी हमारा जो है आ, जो है छह बजे से लेकर यहाँ पर बताए थे ना आठ बजे तक, ठीक है। तो छह से नौ और छह से आठ, इस टाइम पर हम ज्यादा पानी सप्लाई कर देते हैं, ठीक है। और बाकी टाइम पर जो है वो हमारा नॉर्मल सप्लाई रहती है। तो इस तरह से ये हमारा ग्राफ अगर एग्जाम में सिर्फ आएगा तो भी बनाना है, और अगर ऐसे क्वेश्चन भी दे दिया, अगर टाइम है तो भी बना दीजिएगा, तो आपको नंबर ज्यादा मिलेगा। नंबर ज्यादा लेने का तरीका यही है बच्चे कि चित्र को मत छोड़ा करिए कहीं पर भी आप, तो आप नंबर कटेगा नहीं, आपको मिलेगा भरपूर नंबर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आठ देख रहे हैं, क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ जरा देखिएगा।
ठीक है कि जनसंख्या का पूर्व अनुमान लगाने के लिए विधियों के नाम लिखें तथा किसी एक विधि का सूत्र सहित व्याख्या करें। ठीक है, तो जनसंख्या का पूर्व अनुमान लगाने के लिए पहले से अनुमान लगाना है अगर आपको कि कितनी जनसंख्या यहां पर हो सकती है आगे चल के, ठीक है, क्या विधियां, कितनी विधियां हैं, किसी एक विधि की मैं बताऊं आपको। मैंने जब एनालिसिस किया ना पेपर को, तो मैंने ये देखा कि जो ये पॉपुलेशन फोरकास्टिंग का क्वेश्चन है, जनसंख्या का पूर्व अनुमान लगाने का जो क्वेश्चन है, इसमें विधियों का सारा नाम लिखने के लिए ज्यादा पूछ रहा है और किसी एक विधि का सूत्र सहित व्याख्या करने के लिए बोलता है। कभी भी उसका नाम लेके नहीं कहता है कि फला विधि का ही आप जो है व्याख्या करिए, ऐसा नहीं कभी कहता। सिर्फ ये कहेगा किसी एक विधि का व्याख्या करिए, ऐसा क्वेश्चन हमेशा पूछता है, इस चीज को ध्यान रखिएगा। तो आपको इसमें क्या समझना है कि हमें जो पॉपुलेशन फोरकास्टिंग का डेफिनेशन है उसको याद कर लेना है, सभी विधियों के नाम याद कर लेना है, और क्या याद करना है, और आपको याद करना है कोई एक विधि याद कर लेनी है या दो विधि याद कर लीजिए, बस काम खत्म, फार्मूला याद कर लीजिए। ठीक है, इस पर कोई न्यूमेरिकल वैसे बनता नहीं है। मैं जब पेड क्लास पढ़ा रहा था तो वहां पर इसका न्यूमेरिकल भी करवाया था, याद हो, एक नहीं सबका बल्कि न्यूमेरिकल करवाया था वहां पर, ठीक है, करवाया था ना। तो इस तरीके से जेई में तो हम ढेर सारा न्यूमेरिकल इसका करवाए रखे जेई क्लासेस में। चलिए, तो जनसंख्या का पूर्वानुमान लगाने के लिए विधियों के नाम लिखें तथा किसी एक विधि का सूत्र सहित व्याख्या करें। ठीक है, तो ऐसे सिचुएशन में, ऐसे सिचुएशन में यहां पर क्या है, फोरकास्टिंग पॉपुलेशन, ठीक है, फोरकास्टिंग पॉपुलेशन, एक मिनट रुकिए जरा सा, तो कहां पेन चला गया। फोरकास्टिंग पॉपुलेशन, जनसंख्या का पूर्व अनुमान लगाना। देखिए अभिकल्प काल, डिजाइन पीरियड, ध्यान रखिएगा, अभिकल्प कार्य यानी कि डिजाइन पीरियड, डिजाइनिंग पीरियड निर्धारण करने के पश्चात, जैसे हम डिजाइन पीरियड निर्धारित कर लीजिए कि हम 2020 से लेके 2030, यानी 2020 में जनसंख्या इतनी थी, हमें 2030 का निकालना है, तो इसका मतलब है ये डिजाइन पीरियड निर्धारित हो गया कि 20 के बाद 30 का, फिर 30 के बाद 40 का, हर 10 साल के बाद निकाल रहे हैं, है ना। तो डिजाइन पीरियड निर्धारित हो चुका है। निर्धारित करने के बाद आने वाले वर्षों के लिए नगर की जनसंख्या, जनसंख्या का अनुमान लगाया जाता है और नगर की जनसंख्या सदा स्थिर नहीं रहती है, या अनुकूल अथवा प्रतिकूल परिस्थितियों के साथ बढ़ती या घटती रहती है। इस चीज को ध्यान रखिएगा, कभी भी नगर की जनसंख्या स्थिर नहीं रहेगी, हमेशा अनुकूल और प्रतिकूल। अनुकूल का अनुसार क्या है, अनुकूल का मतलब जैसे आपके आपके अनुकूल, यानी कि कह सकते हैं ना कि आपके जैसे आप मान लीजिए हैं और जो गर्मी है वो आपके अनुसार गर्मी हो, आपको अच्छा लगे, जो चीजें आपको अच्छा लगता है उसको बोलते हैं हमारे अनुकूल है। जो चीज हमें अच्छा नहीं लगता, ठीक है, उसको क्या बोलेंगे, हमारे अनुकूल नहीं है, प्रतिकूल है। तो अनुकूल या प्रतिकूल परिस्थितियों के साथ ये बढ़ती घटती रहती है, ठीक है। अब घटने बढ़ने का सिलसिला क्या होता है, जैसे कभी-कभी क्या होती है कि किसी नगर या शहर में नए नए शहर बस रहे हैं तो लोग बाहर से क्या होते हैं, माइग्रेशन करते हैं, यानी कि गांव से लोग शहर में आकर जमीन खरीद कर बनाते हैं, रहते हैं। तो एक तो ये हो गया जनसंख्या का बढ़ना। दूसरा जनसंख्या का बढ़ना का तो ये है सिस्टम कि जो लोग के मतलब बर्थ होता है, न्यू बॉर्न, जो लोग नया जन्म देते हैं, मतलब बच्चे जो नया पैदा होते हैं, उससे भी जनसंख्या बढ़ती है शहर की। तो ये क्या होता है, अनुकूल प्रतिकूल परिस्थितियों में इसी वजह से घटता बढ़ता रहता है, ठीक है। तो जब भी डिजाइन पीरियड निर्धारित करने के बाद आने वाले वर्षों के लिए नगर की जनसंख्या का अनुमान लगाया जाता है। नगर की जनसंख्या सदा स्थिर नहीं रहती है या अनुकूल या प्रतिकूल परिस्थितियों के साथ घटती बढ़ती रहती है, तो इसीलिए इसको पॉपुलेशन फोरकास्टिंग कहते हैं, ठीक है। अब भविष्य में अगर हम बात करते हैं कि किसी नगर की जनसंख्या का अनुमान लगाने के लिए निम्नलिखित किसी एक विधि का प्रयोग किया जा सकता है। तो जो विधियां हैं ना, पॉपुलेशन फोरकास्टिंग का जो मेथड है, ये टोटल सात मेथड है। कितने मेथड है? सात मेथड यहां पर है, ध्यान रखिएगा। कितने मेथड? सात मेथड। अब इन सात मेथड में अगर हम बात करें, पहला है गणितीय बढ़ोतरी विधि, अर्थमेटिकल इंक्रीज मेथड। नाम याद करते रहिए, सारा लिख के नाम याद कर लीजिए, नाम लिखने के लिए आएगा और किसी एक विधि को समझाना होगा, ठीक है। ज्यामितीय बढ़ोतरी विधि, जियोमेट्रिकल इंक्रीज मेथड है। तीसरा है बढ़ोतरी दर के अनुरूप विधि, वृद्धि विधि, इंक्रीमेंटल इंक्रीज मेथड है। चौथा है वृद्धि संयोजन विश्लेषण विधि, ग्रोथ कंपोजिशन जो है एनालिसिस मेथड है। तीसरा है रेखा चित्रण विधि, जिसको हम लोग ग्राफिकल मेथड बोलते हैं। छठवां, यानी तीसरा नहीं था, ये पांचवा था। छठवां है तुलनात्मक विधि, कंपैरेटिव मेथड है। नेक्स्ट है यहाँ पर जोन व्यवस्था या मास्टर प्लान विधि, जोनिंग या मास्टर प्लान मेथड है। आप इंग्लिश नाम जल्दी याद होगा आपको, तो इंग्लिश नाम याद कर लीजिए आप। Arithmetical increase method, geometrical increase method, incremental increase method, growth composition analysis method, graphical method, compo comparative method, ठीक है, या फिर जोनिंग, नेक्स्ट है जोनिंग या मास्टर प्लान मेथड, ठीक है। तो ये विधि है इसकी, ठीक है, तो ये याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट हम लोग यहां पर देखेंगे ये नाम। अब आए देखिए, पहला वाला है अर्थमेटिकल इंक्रीज मेथड।
नाम से याद आया कि अर्थमेटिकल यानी कि इसमें जोड़ने वाली प्रक्रिया होगी। यह विधि पुराने बसे हुए बड़े नगरों के लिए अपनाई जाती है, जो बहुत पुराने बड़े नगर हैं, बहुत पहले से बसे हुए, जैसे कोलकाता वगैरह में सिटी है, तो इन सब शहरों के लिए। इस विधि में पिछले चार पांच दशकों से जनसंख्या का औसत लेकर निर्धारित अभिकल्पन काल के अंत पर नगर की जनसंख्या ज्ञात कर ली जाती है। तो पिछले चार पांच दशक का, दशक मतलब होता है दस साल, जैसे 2020 से लेकर 2030, तो 2020 से 30 के बीच 10 वर्ष हो गया, तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, 10 वर्ष को दशक बोलेंगे। एक दशक, एक दशक में 10 वर्ष होता ही है, एक दशक में 10 वर्ष होता ही है। तो यही कह रहा है कि इस विधि में पिछले चार पांच दशकों की, ठीक है, चार पांच दशक मतलब चालीस पचास साल, ठीक है, जनसंख्या का औसत लेकर निर्धारित अभिकल्प काल के अंत पर नगर की जनसंख्या ज्ञात कर ली जाती है। तो ये हमारा क्या है, जैसे इसका फार्मूला है पी एन, ठीक है, जो हमें अनुमानित जनसंख्या निकालना है, नगर की संभावित जनसंख्या निकालना है नगर की। तो इसमें क्या करेंगे, ये पी है, पी क्या है हमारा, जो वर्तमान जनसंख्या है, ठीक है, और n इंटू आई है, एन क्या है, दशकों की संख्या, और आई है क्या, जो हमारा बढ़ोतरी हो रहा है जनसंख्या में, प्रति दशक औसत जो बढ़ोतरी हो रहा है हर दस दस साल पे, वो हम इसमें ऐड किए आई ए। तो यहां पर आई ए के साथ प्रति दशक से गुणा कर देंगे, ठीक है, प्रति दशक को आई ए के साथ में, और इसमें वर्तमान वाला जोड़ देंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, जिस सन का आप पूछ रहे हैं वो निकल के आ जाएगा, ठीक है। ड्राइंग की क्लास आपको मिलेगी, देखिए हो सकता है आपका एसएमएफई के पहले चाहे दे दे, चाहे आपका एसएमएफई के पेपर के आने के बाद मिल जाएगी, ठीक, हाँ अभी नहीं मिलेगी, एक दो दिन बाद ही मिलेगी, मतलब क्योंकि अभी ये पढ़ा रहे हैं, अभी आप पेपर देने जाओगे तो पढ़ोगे भी नहीं, ठीक है, और आओगे तो फिर आप एसएमएफई का पढ़ना है अभी, तो देखते चाहे उसी में दे देंगे, कल ही रिकॉर्ड कर देंगे, का क्लास दे देंगे, ठीक है। हम्म चलिए आइए आगे बात करते हैं। अच्छा, इसका न्यूमेरिकल अगर आप देखना हो तो देख सकते हैं इसका न्यूमेरिकल, ठीक है। आ, वैसे इसका न्यूमेरिकल पूछेगा नहीं आपसे इसमें न्यूमेरिकल ज्यादातर, मुझे जहां तक चांस वो है, क्योंकि सिलेबस में आपका न्यूमेरिकल का तो कोई विशेष जिक्र है नहीं, ठीक है, लेकिन अगर क्वेश्चन आपको पूछना है, देखना है तो देख सकते हैं, क्वेश्चन कोई वो बहुत इशू नहीं है, ठीक है। तो यहां पर जरा क्वेश्चन आइए देख लेते हैं, क्वेश्चन कैसे से पूछा जा सकता है। वैसे न्यूमेरिकल तो खैर आएगा नहीं, लेकिन आप लोग न्यूमेरिकल के चक्कर में पढ़ेंगे तो गलत भी हो जाएगा। चलिए कोई बात नहीं, कर लीजिए। देखिए क्वेश्चन ये है कि जैसे हमारा क्वेश्चन दिया हो, देखिए क्वेश्चन दे रखा है कि क्वेश्चन जो है, मान लीजिए कि एक नगर है, मान लीजिए, ठीक है, आपका एक नगर की, एक नगर की जो है पूर्व दशकों की, पूर्व दशकों की की जनसंख्या, ठीक है, जनसंख्या, ठीक, इसमें दे रखा है। वर्ष अगर हम बात करते हैं वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में, तो इकहत्तर कर दीजिए, वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में, ठीक है, छोटा सा न्यूमेरिकल देख लीजिए इसी का, उन्नीस सौ इकहत्तर में कितना है, बीस हजार व्यक्ति है, ठीक है। वर्ष उन्नीस, ये वर्ष वही रह जाएगा, उन्नीस सौ इक्यासी में चौबीस हजार पाँच सौ हो गया व्यक्ति, और वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में देखिए हर दस साल के बाद बढ़ोतरी हो रही है ना, उनतीस हजार पाँच सौ हो गया, ठीक है। और वर्ष दो हजार एक में फिर बढ़ोतरी हुआ, दो हजार एक में कितना हो गया, फिर ये दस ही साल बाद हो रहा है बढ़ोतरी, दस साल बाद बढ़ोतरी हो रहा है ना, दो हजार एक में ये हो गया आपका पैंतीस हजार दो सौ हो गया, ठीक है। तो ये व्यक्ति क्या हो रहे हैं, बढ़ते चले जा रहे हैं। अब इसमें क्वेश्चन में करा है कि इस नगर, इस नगर की वर्ष दो हजार ग्यारह, वर्ष दो हजार ग्यारह और दो हजार इक्कीस में जनसंख्या बतानी है, और दो हजार इक्कीस में जनसंख्या बताइए। ये क्वेश्चन अगर एक क्वेश्चन कर लेंगे आप तो और भी क्वेश्चन कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें हम एक टेबल बनाएंगे, सबसे पहले तुरंत वहां टेबल बना देना कॉपी में, ठीक है। क्या लिख देना, दशक लिख देना, यहां पर जनसंख्या लिख देना, ठीक है, पी जनसंख्या लिख देना, और प्रति दशक में जनसंख्या में बढ़ोतरी लिख देना। क्या लिख देना, प्रति दशक में जनसंख्या में बढ़ोतरी, जनसंख्या में बढ़ोतरी, ठीक है। और प्रति दशक में औसत बढ़ोतरी, इधर वाला एक टेबल और बनाना, प्रति दशक में औसत बढ़ोतरी। इसी से क्वेश्चन पूछेगा, बाकी अदर से नहीं पूछे, देख लीजिएगा अगर पूछा तो। वैसे इससे पूछा नहीं अभी तक क्वेश्चन, न्यूमेरिकल नहीं पूछा है, ठीक है। अब ये जो दशक है ना, जैसे हमारा उन्नीस सौ इकहत्तर लिख दीजिए, उन्नीस सौ इक्यासी लिख दीजिए, उन्नीस सौ इक्यानवे लिख दीजिए, ठीक है, और दो हज़ार एक लिख दीजिए, उसके नीचे आप दो हज़ार ग्यारह भी लिख दीजिए, ठीक है। दो हज़ार ग्यारह इक्कीस का तो निकालना ही है हमें, ठीक, कोई बात नहीं। अब यहां पर जो हमारा जनसंख्या है, जनसंख्या हमारा क्या हो गया, ये बीस हजार हो गया, बीस हजार, चौबीस हजार पांच सौ हो गया, उनतीस हजार पांच सौ हो गया, पैंतीस हजार दो सौ हो गया, ठीक है। तो ये हमारी क्या हो गई, जनसंख्या हो गई। अब प्रति दशक जनसंख्या में बढ़ोतरी का मतलब क्या है कि हम अब देखिए पहले बीस हजार था तो उन्नीस सौ इक्यासी में चौबीस हजार पांच सौ, कितना बढ़ोतरी हुई, बढ़ोतरी कितना हुई चार हजार पांच सौ का, तो यहां पर बढ़ोतरी कितनी हो गई, चार हजार पांच सौ की बढ़ोतरी हो गई। चौबीस हजार पांच सौ से उनतीस हजार पांच सौ हो गया, इसकी कितनी बढ़ोतरी हुई, पांच हजार की बढ़ोतरी हो गई। और उनतीस हजार पांच सौ पैंतीस हजार दो सौ हो गया, यानी कि सत्तावन सौ की बढ़ोतरी हो गई, है ना, बढ़ोतरी हो गई। अब इन सभी को क्या करेंगे, प्रति दशक औसत में तो बढ़ोतरी वाले को औसत निकाल लेंगे, यानी कि पैंतालीस सौ प्लस पांच सौ ओ पांच हजार प्लस सत्तावन सौ डिवाइड बटा तीन, क्या आएगा इसका आंसर, इसका आ जाएगा आपका पचास सड़सठ। और ये जो वैल्यू आई है ना, ये आई ए है, ये क्या है आपका आई ए निकाल रहे हैं, ठीक है, आ, ये आई ए है, तो आई ए क्या आ गया आपका पचास सड़सठ आ गया, ठीक है। अब देखिए जो यहां पर हम दशक ले रहे हैं ना, हर दस साल बाद, हर दस साल बाद, तो अगर हम मान लीजिए, अगर हम यहां पर निकालें, यहीं पर बगल में ही हम निकाल दे रहे हैं ये, एक मिनट, अगर हम यहीं पर क्वेश्चन ये सॉल्व कर देते हैं, मान लीजिए दो हज़ार ग्यारह के ही निकाल दें, बगल में हम ऐसे दो हज़ार ग्यारह के ही निकाल देते हैं। अगर हम सपोज that अभी दो हज़ार ग्यारह का निकाल रहे हैं, ठीक है, मैं लिख दे रहा हूं यहां पर दो हज़ार ग्यारह का, ठीक है, तो दो हज़ार ग्यारह में अनुमानित, अनुमानित जनसंख्या क्या हो जाएगा बताइए। तो फार्मूला वो लगाएंगे, पीछे वाला फार्मूला, ये वाला फार्मूला लगाएंगे, P N equal to P plus N I A, P N equal to P plus N I A. P क्या हो जाएगी, वर्तमान जनसंख्या क्या है पैंतीस हजार दो, यानी दो हजार एक में ही तो वर्तमान है ना, तो पैंतीस हजार दो सौ वर्तमान जनसंख्या हो गई, प्लस एन की वैल्यू क्या हो जाएगी दशक। अच्छा देखो जरा दो हजार एक के बाद, अच्छा ये दिख नहीं रहा है क्या, मेरा फेस दिख नहीं रहा है क्या, फेस की वजह से नहीं दिख रहा होगा ना, कोई बात नहीं, एक मिनट हम हटा देते हैं तब आपको अच्छे समझ में आएगा। देखिए <coughs> दो हज़ार एक के बाद क्या आ जाएगा दो हज़ार ग्यारह, तो दो हज़ार एक के बाद ग्यारह क्या हुआ, दस ही वर्ष हुआ ना, यानी एक दशक, तो एन का गुणा वन हो जाएगा, एन की वैल्यू यहां वन रखेंगे क्योंकि एक ही दशक के बाद दो हज़ार एक के बाद दो हज़ार ग्यारह का निकाल रहे हैं आप, तो एक दशक हो गया। आई ए की वैल्यू क्या होगी पचास सड़सठ, आई बात समझ में, तो ये कितना आ जाएगा चालीस दो सौ सड़सठ आ जाएगा व्यक्ति।
तो 2011 में जो आया वो क्या आ गया, चालीस दो सौ सड़सठ व्यक्ति, ये आंसर आ जाएगा पी एन इक्वल टू। ये 2011 का है डाटा, ठीक है। अगर हम कहें कि 2021 का निकालें तो 2021 में अगर जनसंख्या आप निकालते हैं ना, तो P N is equal formula वही लगाएंगे, P plus N I A, ठीक है। और P N is equal to जो हम यहां पर P की वैल्यू रखेंगे ना, ये 2001 वाली ही रखेंगे, प्रेजेंट टाइम वाला ना, 35,200 प्लस, अब इसमें n की वैल्यू बदलेगी, कैसे बदलेगी, 2001 के बाद 2011 और 2011 के बाद 2000 क्या कर दिए हैं, 2000 जो है 21, तो जब 2021 करेंगे तो फिर 10 साल हो गया ना, यानी कि दो दशक हो गया, n इक्वल टू दो हो जाएगा, ठीक है। तो दो गुणे पचास सड़सठ, और इसको निकालेंगे तो क्या निकलेगा, इसको निकालेंगे तो आपका आ जाएगा पैंतालीस तीन सौ चौंतीस व्यक्ति। तो ये इस तरीके से निकलता है। देखिए मेन आपको क्या ध्यान रखना है कि जो ये औसत बढ़ोतरी था, ये औसत बढ़ोतरी का मेन आपको ध्यान में रखना है। ये टेबल ऐसे बना लीजिएगा, ठीक है, ये टेबल बना लीजिएगा भैया, और उसी टेबल के हिसाब से आप सॉल्व करिए। अगर बाय द वे आ गया क्वेश्चन तो, बाय द वे अगर क्वेश्चन आ गया तो आप सॉल्व करिएगा। वैसे बहुत कम ही चांस है क्वेश्चन इससे आए। ड्राइंग आप लोग को इसी से पढ़ा दें क्या, क्या कहते हैं, पेंसिल से पढ़ाएं, मतलब जैसे पढ़ाते हैं पेन पेपर से, किसी से पढ़ाते हैं। चलिए, तो ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन को नोट कर लीजिएगा और क्वेश्चन इसी तरह सॉल्व करिएगा। क्वेश्चन में ध्यान रखना है कि यहां पर जो जनसंख्या है, जनसंख्या में कितनी बढ़ोतरी हो रही है, बढ़ोतरी कितनी हो रही है हर दशक के बाद, उसको अलग करना है और उन दशकों का औसत लेना है। औसत लेंगे तो यहां पर आईए आ जाएगा, और फिर यहां पर जैसे 2011 का निकाल रहे हैं तो 10 साल बाद 2001 से 11 तो 10 साल हो गया, एक दशक तो एक का गुणा एन इक्वल टू, यहां पर एन इक्वल टू वन रखेंगे, यहां पर एन इक्वल टू दो रखेंगे, ठीक है। क्यों दो रखे हैं, क्योंकि यहां पर 2001 के बाद 21 तो दो दशक हो जाएगा, ठीक है। हम्म, बहुत बढ़िया। तो क्वेश्चन इस तरीके से कर लीजिएगा। ये जेई में भी मैं पूरा डिटेल सब पढ़ाया हूं, ठीक है, वहां पर हर विधि से क्वेश्चन है, क्योंकि यहां पर नहीं पूछता ना हर विधि से क्वेश्चन।
Geometrical increase method, geometrical increase method, इन सब का न्यूमेरिकल मत करिएगा, ठीक है, इन सबसे क्वेश्चन नहीं बनेगा, सिर्फ थोड़ा सा थ्योरी जान लीजिए, समझ लीजिए, सबका नहीं बता रहे हैं डिटेल्स। ज्योमेट्रिकल इंक्रीज मेथड जो है ज्यामितीय बढ़ोतरी विधि, इस विधि में पिछले कुछ दशकों की जनसंख्या की प्रतिशत बढ़ोतरी का औसत किया जाता है। प्रतिशत बढ़ोतरी, जो बढ़ोतरी था ना उसी का परसेंटेज निकालकर, ठीक है, और फिर क्या करते हैं, एवरेज ले लेते हैं। तो यह विधि पुराने नगरों के लिए जिसका, जिस, जिनका विकास अब रुक गया है। तो P N equal to, P N equal to P और ब्रैकेट में one plus I naught upon hundred, तो यहां पर परसेंटेज अपने आप आ जाएगा, ठीक है। तो यहां पर जो है पी एन अभिकल्प काल के लिए अंत में नगर की संभावित हो जाएगी, पी वर्तमान हो जाएगा, और आई नाट जो है ना ये प्रति दशक और बढ़ोतरी का औसत है, प्रतिशत बढ़ोतरी का औसत, ये निकालेंगे। इससे न्यूमेरिकल मत करना, इससे न्यूमेरिकल नहीं आएगा, न्यूमेरिकल अगर आया तो पीछे से आएगा, अदरवाइज न्यूमेरिकल तो नहीं पूछेगा, आपसे थ्योरी ज्यादा पूछेगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं इंक्रीमेंटल इंक्रीज वाले में, यह विधि ऊपर वर्णित फर्स्ट और सेकंड की दोनों का संयोजन है। तो जो आई आया था ना प्रतिदशक बढ़ोतरी और परसेंटेज प्रतिदशक यानी प्रतिदश प्रतिशत बढ़ोतरी वाला, इन दोनों को जोड़कर और दशक से गुणा कर दीजिए और इसको जोड़ दीजिए किसमें, वर्तमान में, बस। यानी कि जो हमारा पहला वाला था दूसरा वाला को जोड़ दीजिए और जोड़कर दशक से गुणा करके और इसको जोड़ दीजिए किससे, वर्तमान से। तो ये क्या आ जाएगा, P N equal to P plus I A plus I I, bracket बंद हो जाएगा, गुणे एन हो जाएगा, एन दशक से गुणा कर देंगे, ठीक है। सर ड्राइंग ऐसे ही पढ़ाइएगा, इसी से पढ़ाएं ड्राइंग तब समझ में आएगा, रिवीजन कराना है उससे पढ़ाएं, क्या कहते हैं, चलिए जैसे कहेंगे वैसे पढ़ा दिया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, चैप्टर सेकंड खत्म होने वाला है, लास्ट टॉपिक है ये। क्वेश्चन नंबर नाइन अब बंद करेंगे क्योंकि आप लोग तब तक रिवाइज करना है ना आरबीटी वगैरह, तो ये पढ़ लीजिए उसके बाद बंद कर देंगे इसको, ठीक है। भारतीय मानकों के अनुसार, भारतीय मानकों के अनुसार पेय योग्य जल के गुणधर्म लिखिए। Write the properties of potable water x according to Indian norms, ठीक है, ये एग्जाम में पूछा है एक दो बार, ठीक है, ध्यान रखिएगा। पेयजल की गुणवत्ता के मानक स्टैंडर्ड फॉर पोर्टेबल वाटर, इसको बताना है आपको, ठीक है। तो यहां पर जरा देखिए I S दस पांच सौ एवं शहरी विकास मंत्रालय मैनुअल के अनुसार गंध यानी ऑर्डर या स्वाद टेस्ट आपत्तिजनक ना हो। ये क्वेश्चन वैसे ना, ये क्वेश्चन यहां पे जो आ गया है ना, ये क्वेश्चन लास्ट में जाना चाहिए था, जो चैप्टर नंबर थर्ड है उसके बाद ये क्वेश्चन जाना चाहिए था, लेकिन मैं यहां पर लग रहा है पहले ऐड कर दिया हूं इसको, ठीक है। तो चैप्टर नंबर थर्ड का ये क्वेश्चन है, ठीक। चैप्टर नंबर सेकंड आपका कंप्लीट हो चुका है, कोई बात नहीं, यहां पर मैं बता दे रहा हूं, याद कर लीजिए, वैसे पढ़े तो होंगे ही, ठीक है। जो फिजिकल प्रॉपर्टी होती है, केमिकल प्रॉपर्टी होती है, वही सारी चीजें इसमें है। तो आर्डर यानी जो गंध है और स्वाद है वो आपत्तिजनक नहीं होना चाहिए पानी में।
पानी का रंग प्लेटिनम कोबाल्ट स्केल पर 25 पीपीएम से अधिक न हो। परमिसिबल लिमिट जो इसकी है वो 5 पीपीएम है। टर्बिडिटी की अगर बात करें सिलिका स्केल पर 10 पीपीएम से अधिक न हो, परमिसिबल लिमिट 5 पीपीएम है। टेम्परेचर की अगर बात करें पीने योग्य पानी का, वो 4 डिग्री से 10 डिग्री के बीच होना चाहिए, ठीक है। डिजिटल बोर्ड से पढ़ाएँ ड्राइंग, चलिए जैसे कहेंगे वैसे पढ़ा देंगे, जैसे सुविधा आपको लगे समझने में, ठीक है। देखिए अभी क्या है ना कि वैसे अगर आप रुक जाएँगे तो डिजिटल बोर्ड लग जाएगा ड्राइंग टाइप, ड्राइंग के टाइम तक ना। ड्राइंग का अगर हम देखें तो कब है पेपर ड्राइंग का, कोई बताएगा? सत्रह तारीख तक डिजिटल बोर्ड लग जाएगा, ठीक है, सत्रह तारीख तक लग जाएगा हर हाल में, कोशिश हमारी है। टोटल सॉलिड है ये 500 से 1500 मिलीग्राम पर लीटर है। पीएच ग्राम, पीएच मान अगर बात करें, टोटल सॉलिड कितना होना चाहिए 500 से। अब ये सब टोटल सॉलिड क्या है ना, अभी हम इस पर चर्चा करेंगे कल, मतलब जब नेक्स्ट क्लास इसकी लेंगे, अब इसकी नेक्स्ट क्लास एग्जाम के पहले लेंगे, ठीक है, उसमें सब पर भी हम बात करेंगे, ठीक है, उसमें हम सब पर भी बात करेंगे। पीएच मान साढ़े छह से साढ़े आठ के बीच, कितना, साढ़े छह से साढ़े आठ के बीच। हार्डनेस 200 मिलीग्राम पर लीटर होना चाहिए। क्लोराइड की अगर बात करें तो 200 मिलीग्राम पर लीटर। सल्फेट्स की बात करें 200 मिलीग्राम पर लीटर। सीसा की बात करें 0.5 मिलीग्राम पर लीटर। फ्लोराइड की बात करें तो 1 मिलीग्राम पर लीटर, ठीक है। कॉपर की बात करें तो 0.05 पीपीएम या मिलीग्राम पर लीटर। एल्यूमिनियम की बात करें 0.02 मिलीग्राम पर लीटर। आयरन मैग्नीशियम की बात करें 0.05 मिलीग्राम पर लीटर, ठीक है। मैग्नीशियम जीरो पॉइंट, मतलब थ्री जीरो मिलीग्राम पर लीटर, ये 0.30 कर लीजिएगा, मैग्नीशियम बहुत ज्यादा नहीं रहता, 30 नहीं रहेगा, ठीक है, हाँ 30 नहीं रहता। मैं आर्सेनिक है वो भी लगभग जीरो के बराबर होता है। सेलेनियम है ये भी जीरो के लगभग बराबर होगा। जिंक है वो 5 मिलीग्राम पर लीटर। रेसिडुअल क्लोरीन 0.2 मिलीग्राम पर लीटर। तो ये सब आपके पानी में अगर उपस्थित हैं तो पानी ठीक है, इससे ज्यादा नहीं होनी चाहिए, इन सबसे ध्यान रखिएगा। इससे अगर ज्यादा है तो पानी रिजेक्ट कर दीजिएगा कोई भी चीज, ठीक है, ध्यान में कर लीजिए। चलिए ठीक है, हम्म सर अभी पढ़ाइए, अभी पढ़ाएँगे तो फिर आप लोग पढ़ेंगे कब आरबीटी? आरबीटी को पढ़ना है आप लोग को, अभी एक हमें वीडियो भी देना है, ठीक है, अभी हमें एक वीडियो देना आप लोग को थोड़ा सा गाइडेंस के रूप में कि किस तरीके से आप कहाँ कहाँ गलती करते हैं, उस पर हमें एक वीडियो देना है आपको, ठीक है। हाँ उन्नीस को ड्राइंग है ना, तो अट्ठारह को ड्राइंग की क्लास आपको 18 को रिकॉर्ड करके उससे दे देंगे, कोई बात नहीं। एक हम ना आपको बना वाला दे देंगे, एक डिजिटल बोर्ड पे भी चला देंगे, समझा देंगे, ठीक है, वहां पर समझा देंगे, ठीक, हम्म, दोनों कर देंगे एक बार, दो, मतलब दोबारा एक रफली रिवीजन हो जाएगा, ठीक। चलिए ठीक है, ओके, बाय बाय। अब मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में जो है अपना। अब आप लोग आरबीटी तैयार करिए अच्छे से, ठीक है, बस इतना ही रखते हैं आज की क्लास। दो चैप्टर फिनिश हो गया कम से कम। अब जो तीसरा चैप्टर है ना, वो तीसरा चौथा चैप्टर बहुत लंबा नहीं है, वो सब हम खींच लेंगे, परेशान मत होइए, ठीक है। वो आपका जो है अब, अब डब्ल्यू डब्ल्यू ई की क्लास, देखिए मैं टाइम टेबल वैसे बनाया था, टाइम टेबल, टाइम टेबल अभी मैं बता दूंगा आप लोग को, ठीक है, एक छोटा सा वीडियो डाल दूंगा, उसमें टाइम टेबल बता दूंगा कि कौन कौन सी क्लास कब कब चलनी है, ठीक है, उसी हिसाब से आप आइएगा, ठीक है। आपकी क्लास अब प्रॉपर वे चलेगी, जो जो टाइम बताएंगे उसी टाइम पर चलेगी, परेशान मत होइए, ठीक है। चलिए ओके, बाय बाय, फिर मिलते हैं। अब आपका आरबीटी पेपर देख दीजिए अच्छे से, बेस्ट ऑफ लक। और आरबीटी सारी क्लास हो चुकी है, उसकी पीडीएफ अपलोड है। इसकी भी पीडीएफ अगर आप कहेंगे कहाँ मिलेगी सर, तो मैं फिर से बता दे रहा हूं, ठीक है, वो आप B K Education ऑनलाइन वेबसाइट है, देखिए मैं यहां पर एक पोस्टर डाल दे रहा हूं, इसी पोस्टर के अनुसार आप क्या करिए, काम करिएगा, ठीक है, इसी पोस्टर से देख के काम कर लीजिएगा, ठीक है। तो मैं एक पोस्टर यहां पर डाल दे रहा हूं, ठीक है, उसी पोस्टर से आप देख लीजिए वेबसाइट लिंक क्या है हमारी, ठीक है, ये देखिए, ठीक है, ये वेबसाइट आप ओपन करिएगा। अब प्ले स्टोर पर हम अपना ऐप नहीं रख रहे हैं क्योंकि वो गूगल वालों का बड़ा झमेला है, ठीक है, बड़ा पैसा ले रहे हैं वो सब, और वो महंगा पड़ेगा आप लोग को। देखिए ये वेबसाइट है, इसी वेबसाइट को ओपन करिएगा आप लोग, ठीक है, और गूगल में जाके सर्च करके, और आपको जो है ना वो वेबसाइट ओपन हो जाएगी। वहां पर डाउनलोड नाउ ऐप करके आएगा, क्या आएगा, डाउनलोड, डाउनलोड ऐप नाउ करके आएगा, ठीक है, फ्रंट पे ही उस पर टच करिएगा और वहां से ऐप डाउनलोड हो जाएगा। उसको इंस्टॉल कर लीजिए, परमिशन दे दीजिएगा, ठीक है, इंस्टॉल कर लीजिए, उसमें आपको पीडीएफ मिल जाएगा। क्लियर है, आई बात समझ में? और आपका इससे भी वेब लॉगिन करके, डायरेक्टली वेबसाइट से भी वेब लॉगिन करके भी पीडीएफ ले सकते हैं, ठीक, तो पीडीएफ वहां पर अपलोड है, ठीक है, अच्छे से। और सभी लोग ध्यानपूर्वक पेपर दीजिए। अभी हम कुछ गाइडेंस का एक वीडियो दे देते हैं आपको, ठीक है, समझा देते हैं क्या क्या चीजें आपको ध्यान में रखनी है, ओके, तो उन चीजों को आप ध्यान में रखिएगा ज्यादा, ठीक। चलिए ओके, बाय बाय, फिर मिलते हैं। अभी हम एक वीडियो देंगे शाम तक, उसको जरूर देखिएगा सभी लोग। कॉपी आप लोग की चेक किए हैं ना हम, तो इसीलिए हम जान रहे हैं कहां कहां गलती आप कर रहे हैं। चलिए ओके, बाय बाय। क्लास को शेयर कर दीजिए एक बार तेजी के साथ, ठीक है, क्लास को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए फटाफट।